अगर आप लोग मध्य प्रदेश के किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, इसमें आपका mppsc आ जाता है, mp के व्यापम के एग्जाम आते रहते हैं, शिक्षक भर्तियां होती रहती हैं, कांस्टेबल पुलिस के लिए होता रहता है, दरोगा के लिए होता रहता है, एसआई की बात कर रहा हूँ, सब इंस्पेक्टर की बात कर रहा हूँ, जेल प्रहरी, आप देखते हैं कि आपके पटवारी के होते रहते हैं, अनेकों एग्जाम होते हैं। और इन सब के अगर पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देखें आप लोग, तो आप लोग देखते हैं कि जो मध्य प्रदेश में घटनाएं घटती रहती हैं, जिन्हें आप लोग करंट अफेयर्स कर देते हैं, उनसे आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस अच्छी खासी संख्या में पूछे जाते हैं। तो अभी तक आप लोगों ने देखा है कि तीन महीने की, यानी कि जनवरी, फरवरी, मार्च 2022 की जितनी भी घटनाएं रही हैं उनके बारे में हम लोग विस्तार से बात कर चुके हैं। तो उन्हें जाकर आप लोग मध्य प्रदेश करंट अफेयर्स 2022 के नाम से जो प्ले लिस्ट सूची बनी हुई है वहां जाकर आप लोग देख लीजिएगा। आज हमें बात करनी है अप्रैल 2022 में जो घटनाएं घटी हैं उनका एक ओवरव्यू लेना है, जो महत्वपूर्ण तथ्य है आपके लिए, पॉइंट है आपकी परीक्षा के लिए, उनके बारे में बात करनी है। एक बार आप लोग मध्य प्रदेश को देख लीजिए। ये मध्य प्रदेश आपका दिखाई दे रहा है, ये हमारा प्यारा भारत है। क्या है? हमारा प्यारा इंडिया है। और इसमें आप देखते हैं कि मध्य प्रदेश आपको बीच में देखने को मिलता है, इसीलिए आप लोग मध्य प्रदेश कहते हैं, हृदय प्रदेश भी कहते हैं। आप लोगों से आज दो सवाल हैं मेरे कि हृदय प्रदेश नाम किसने दिया था मध्य प्रदेश को और मध्य प्रदेश नाम किसने दिया था। एक नवंबर 1956 में मध्य प्रदेश को राज्य बनाया गया था। इसकी सीमा उत्तर प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़ से लगती है। छत्तीसगढ़ एक नवंबर सन 2000 के पहले मध्य प्रदेश का हिस्सा हुआ करता था और क्षेत्रफल में सबसे बड़ा भारत में कोई राज्य था तो वो मध्य प्रदेश। लेकिन आगे चलकर एक नवंबर सन 2000 में मध्य प्रदेश से अलग करके छत्तीसगढ़ राज्य बन गया था। अब क्षेत्रफल में पहले नंबर पर राजस्थान है, दूसरे पर मध्य प्रदेश आता है। और मध्य प्रदेश का क्षेत्रफल देखें तो तीन लाख आठ हजार दो सौ पैंतालीस वर्ग किलोमीटर देखने को मिलेगा, कहीं कहीं दो सौ बावन वर्ग किलोमीटर देखने को मिलेगा। तो ये जब विवादित भूमि होती है ना, उसको लेकर विवाद बने रहता है। और विधानसभा की सीटों की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि 230 सीटें हैं, राज्यसभा में 11 सीटें हैं, लोकसभा में 29 सीटें मध्य प्रदेश में देखने को मिलेंगी। चलिए अब हम लोग पहली खबर देखते हैं आपकी। हाल ही में मध्य प्रदेश राज्य तीरंदाजी अकादमी की खिलाड़ी मुस्कान किरार, रागनी मार्को और सृष्टि सिंह का भारतीय तीरंदाजी टीम में तीरंदाजी टीम में चयन किया गया है। ये आप लोगों से पूछ लेता है कि मुस्कान किरार का संबंध किससे है, तो तीरंदाजी से संबंधित है रागनी मार्को और सृष्टि सिंह।
तीनों ही अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ियों को जबलपुर स्थित राज्य तीरंदाजी अकादमी के कोच रिचपाल सिंह सलारिया के मार्गदर्शन में प्रशिक्षण प्रदान किया गया है। और मुस्कान किरार ने एशियाई खेलों 2018 में रजत पदक, रागनी मार्को ने youth world championship Madrid Spain में मिश्रित स्पर्धा में स्वर्ण पदक और सृष्टि सिंह ने इटली में विश्व विश्वविद्यालय खेलों में भाग लेने के साथ राष्ट्रीय स्तर पर पदक प्राप्त किए हैं। और मुस्कान किरार मूल रूप से जबलपुर की रहने वाली हैं, जिन्हें राज्य सरकार द्वारा 2018 में एकलव्य पुरस्कार, 2019 में विक्रम पुरस्कार से सम्मानित भी किया गया था। याद रहे, भारतीय टीम की इस वर्ष पांच विश्व कप विभिन्न चरणों और एशियाई खेलों चीन में जो हो रहे हैं उसमें भाग लेगी, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगली खबर है, एक अप्रैल 2022 को मध्य प्रदेश के चिकित्सा शिक्षा मंत्री विश्वास कैलाश सारंग ने मध्य प्रदेश में स्टेम सेल थेरेपी आधारित बोन मेरो ट्रांसप्लांट और पीडियाट्रिक कैंसर यूनिट की स्थापना की है। पहले आप देखते थे किसी को कैंसर हो जाता था तो ऐसा मान लिया जाता था कि उसकी जिंदगी तमाम है, अब वो खत्म हो जाएगा। लेकिन आप देखिए अब सबका इलाज हो गया है हर बीमारी का। बोन मेरो ट्रांसप्लांट एवं पीडियाट्रिक कैंसर यूनिट की स्थापना मध्य प्रदेश के चार मेडिकल कॉलेज भोपाल, जबलपुर, ग्वालियर और रीवा में की जाएगी। प्रदेश में बच्चों की जेनेटिक बीमारियों जैसे sickle cell anaemia, aplastic anaemia, thalassaemia, cancer जैसे leukaemia, multiple myeloma, non Hodgkin's lymphoma के उपचार के लिए बोन मेरो ट्रांसप्लांट यूनिट की स्थापना की जाएगी। और प्रथम चरण में गांधी चिकित्सा महाविद्यालय में छह बिस्तरीय बोन मेरो ट्रांसप्लांट यूनिट और 24 बिस्तरीय पीडियाट्रिक कैंसर यूनिट की स्थापना की जाएगी। और इस यूनिट में आप देखेंगे, इस यूनिट के माध्यम से विश्व स्तरीय चिकित्सीय सुविधा उपलब्ध कराई जाएगी और इसमें स्वयं के ऑटोलंगस स्टेम सेल ग्राफ्टिंग एवं अन्य व्यक्ति के बोन मेरो ट्रांसप्लांट किया जाएगा। और बच्चों में sickle sickle cell anaemia, aplastic anaemia और थैली एवं थैलीसीमिया जैसे जेनेटिक बीमारियों के कारण बच्चों के संक्रमित बोन मेरो को निकालकर दूसरे व्यक्ति का स्वस्थ बोन मेरो ट्रांसप्लांट किया जाएगा। और पीड़ित बच्चों के बोन मेरो को ट्रांसप्लांट करने के लिए प्राथमिक डोनर बच्चों के भाई बहन होते हैं, जिनका बोन मेरो मैच करने की संभावना 25% से अधिक होती है। कैंसर जैसे ल्यूकीमिया हो गया, मल्टीपल माइलोमा हो गया, नॉन हॉजकिंस लिम्फोमा से पीड़ित मरीजों में उनके ही स्टेम सेल को निकालकर ऑटोलंगस स्टेम सेल ट्रांसप्लांट किया जाएगा और पीड़ित मरीज के ही स्टेम सेल को निकालकर उसको क्रायो प्रिजर्व किया जाएगा, फिर ऑटोलंगस ट्रांसप्लांट की जाएगी। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा।
अगली खबर है आपकी 3 अप्रैल 2022 को मध्य प्रदेश के वित्त मंत्री, ये नाम आप लोग मंत्रियों के नाम रखा करिएगा याद, क्योंकि कई बार डायरेक्ट ही क्वेश्चंस पूछ लेता है। तो वित्त मंत्री जगदीप देवड़ा ने बताया कि वित्तीय वर्ष 2021-22 में सकल राजस्व प्राप्तियों में 17.13% की बढ़ोतरी हुई है और पिछले वर्ष सकल राजस्व प्राप्ति सत्तावन हजार सात सौ बीस करोड़ रुपए थी, जो इस साल आप देखें सड़सठ हजार छह सौ नौ करोड़ रुपए हो गई है। वित्त मंत्री ने कहा है कि राज्य शासन की बेहतर कर नीति और वित्तीय अनुशासन करदाताओं को अनुकूल वातावरण उपलब्ध कराने के परिणाम स्वरूप वित्तीय वर्ष 2021-22 में सकल राजस्व प्राप्तियों में 17.13% की बढ़ोतरी हुई है। और वाणिज्यिक कर विभाग के अनुसार जीएसटी का लक्ष्य इक्कीस हजार छह सौ करोड़ रुपए था और जिसके सापेक्ष आप देखें बाईस हजार दो सौ छह दशमलव जीरो एक करोड़ रुपए की प्राप्ति हुई है। और इस प्रकार आप देखें प्राप्तियों में एक सौ दो दशमलव इक्यासी प्रतिशत की उपलब्धि रही है। नॉन जीएसटी करों में आप देखिए 16,540 करोड़ रुपए का लक्ष्य था और जिसके सापेक्ष सोलह हजार सात सौ पैंतालीस दशमलव पैंतीस करोड़ की प्राप्ति हुई है। एक, एक सौ एक दशमलव चौबीस प्रतिशत की उपलब्धि हासिल की गई है। और आप देखिए पंजीयन और स्टाम्प शुल्क में चौहत्तर सात हजार चार सौ करोड़ रुपए के लक्ष्य के सापेक्ष आठ हजार एक सौ चौंसठ दशमलव पचासी करोड़ रुपए प्राप्त किए गए, एक सौ दस, एक सौ दस दशमलव चौंतीस प्रतिशत उपलब्धि हासिल की गई है। आबकारी में आप देखेंगे कि दस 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 हजार तीन सौ चालीस करोड़ रुपए लक्ष्य के सापेक्ष प्राप्ति दस हजार तीन सौ छियासी करोड़ रुपए की रही है, जो आप देखें सौ दशमलव पैंतालीस प्रतिशत है। ये भी आप लोग याद रखिएगा। जो शराब होती है ना, इससे सबसे ज़्यादा आय होती है सरकारों की। शराबबंदी करना भी बहुत बड़ा कदम होता है। 4 अप्रैल 2022 को मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने इंडिया हैबिटेट सेंटर नई दिल्ली में मध्य प्रदेश सुशासन एवं विकास रिपोर्ट 2022 के पहले संस्करण का विमोचन किया है। मध्य प्रदेश और सुशासन विकास रिपोर्ट 2022 अपनी तरह का पहला दस्तावेज है जो मध्य प्रदेश की अनूठी शासन प्रथाओं को सामने लाता है और जिसमें सामुदायिक जुड़ाव और भागीदारी, मजबूत नीतिगत उपाय, कौशल वितरण प्रणाली, साक्ष्य आधारित निर्णय लेने और व्यापक निगरानी शामिल है। मध्य प्रदेश सरकार के स्वायत्त निकाय अटल बिहारी वाजपेयी सुशासन और नीति विश्लेषण संस्थान भोपाल द्वारा इस रिपोर्ट को तैयार किया गया है। और रिपोर्ट में प्रदेश सरकार द्वारा शुरू की गई अहम पहल, जिनमें आप देखें school of good governance and politic policy analysis, Madhya Pradesh Lok Seva guarantee अधिनियम 2010, आत्मनिर्भर मध्य प्रदेश रोड मैप, समाधान ऑनलाइन, सीएम हेल्पलाइन आदि की स्थापना है, शामिल है। और मध्य प्रदेश सुशासन एवं विकास रिपोर्ट 2022 में कुल 12 अध्याय हैं, जिन्हें 5 पार्ट में बांटा गया है। और इसके पहले खंड में 2 अध्याय सुशासन पर हैं, जिनमें 15 साल के दौरान प्रदेश में सुशासन की विशिष्टताओं का जिक्र किया गया है।
दूसरे खंड में आप देखें कोरोना काल और उसके असर का जिक्र किया गया है, साथ ही महामारी के प्रबंधन और इससे हुए बदलाव व विकास की चर्चा भी की गई है। और रिपोर्ट के तीसरे खंड के पहले अध्याय में बताया गया है कि राज्य कृषि क्षेत्र में देश के अन्य राज्यों की अपेक्षा अग्रणी रहा है। प्रदेश खाद्यान्न का दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक, बागवानी फसली का तीसरा सबसे बड़ा उत्पादक, पोषक अनाज में पांचवा सबसे बड़ा उत्पादक है। और तीसरा अध्याय में ही उद्योग व्यापार का भी जिक्र विश्लेषण किया गया है। आदिवासी क्षेत्रों में विशेष फोकस के साथ वित्तीय समावेशन पर जोर दिया गया है। और पांचवा अध्याय जैव विविधता और पारंपरिक ज्ञान के दोहन पर है। ये जैव विविधता की भूमिका और पारिस्थितिकी संतुलन बनाए रखने के महत्व पर चर्चा है। छठवें अध्याय में आयुष क्षेत्र है और सातवें अध्याय में शहरी विकास की चर्चा की गई है। और सिर्फ मुख्यमंत्री साहब ने कार्यक्रम में बताया कि प्रदेश की विकास दर 19.7% देश में सर्वाधिक है। देश की अर्थव्यवस्था में मध्य प्रदेश का 4.6% का योगदान दे रहा है। सकल घरेलू उत्पाद में बीते दशक में 200% की वृद्धि हुई है। बिजली का उत्पादन 5000 मेगावाट से बढ़कर 21000 मेगावाट तक पहुंच चुका है। कई बार कृषि कर्मठ अवार्ड प्राप्त करने वाले मध्य प्रदेश ने पंजाब हरियाणा को गेहूं उपार्जन में पीछे छोड़ दिया है। प्रदेश में एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल भी बनाई गई है। मध्य प्रदेश में सिंचाई योजनाओं से लाभान्वित सिंचाई रकबा 43 लाख हेक्टेयर से अधिक हो गया है। और मध्य प्रदेश पहला राज्य है जिसमें पब्लिक सर्विस गारंटी कानून बनाया है। समय पर सेवाएं न देने वाले लोग दंडित भी किए जाते हैं इसके तहत। तो ये भी बात की जा रही है। अगली खबर की तरफ हम लोग चलते हैं। ये आप देखिए 5 अप्रैल 2022 को मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की अध्यक्षता में मंत्रिपरिषद की बैठक हुई और मुख्यमंत्री कन्या विवाह निकाह योजना के संशोधन को मंजूरी दी गई है। जब बैठक होगी तो उसमें स्वाभाविक सी बात है कुछ फैसले लिए जाएंगे। अब योजना में सामूहिक विवाह निकाह कार्यक्रम में सम्मिलित पात्र पिता कन्या के नाम से पचपन हजार रुपए की स्वीकृति किए जाएंगे, पचपन हजार दिए जाएंगे। इस राशि में छह हजार रुपए की राशि सामूहिक विवाह कार्यक्रम आयोजन करने हेतु आयोजनकर्ता निकाय को दे, दे होगी और अड़तालीस अड़तीस हजार रुपये की सामग्री तथा ग्यारह हजार रुपये का अका-, अकाउंट पे चेक कन्या को उपहार के रूप में आयोजनकर्ता निकाय द्वारा दिया जाएगा। और श्रम विभाग के मध्य प्रदेश भवन और अन्य सन्निर्माण कर्मगार कल्याण मंडल में पंजीकृत श्रमिक हेतु विवाह सहायता योजना को सामाजिक न्याय विभाग द्वारा संचालित मुख्यमंत्री कन्या विवाह योजना में समाहित किया जाएगा। और कार्यक्रम के अधिकृत संस्था सामूहिक विवाह का आयोजन शहरी क्षेत्र में नगर निगम, नगर पालिका, नगर परिषद और ग्रामीण क्षेत्रों में जनपद पंचायत की ही आयोजन करता होंगे और अन्य किसी संस्था द्वारा कराए जा रहे सामूहिक विवाह इस योजना का लाभ पाने हेतु पात्र नहीं होंगे। सामूहिक कन्या विवाह निकाह कार्यक्रम का सुचारू रूप से आयोजन सुनिश्चित किए जाने हेतु जिला और निकाय स्तरीय समितियों का गठन जिले के प्रभारी मंत्री के अनुमोदन से किया जाएगा और इन समितियों में वरिष्ठ शासकीय अधिकारी भी शामिल होंगे। और जिले के प्रभारी मंत्री के अनुमोदन से जिला कलेक्टर द्वारा जिले के प्रत्येक निकाय के लिए सामूहिक विवाह एवं निकाय हेतु दो दो तिथियों का वित्तीय वर्षवार कैलेंडर जारी होगा। इस कैलेंडर का व्यापक प्रचार प्रसार सुनिश्चित किया जाएगा और जिससे इच्छुक जोड़ों द्वारा समय पर आवेदन किया जा सके। और आवेदन की प्रक्रिया पूर्व अनुसार रहेगी, जिसके तहत वर वधु को सामूहिक विवाह निकाह कार्यक्रम के आयोजन की तिथि से कम से कम पंद्रह दिवस पूर्व निर्धारित प्रपत्र में संयुक्त आवेदन करना होगा इसके तहत। तो अच्छी पहल है। अगली खबर है आपकी 6 अप्रैल 2022 को मध्य प्रदेश के पशुपालन एवं डेयरी मंत्री प्रेम सिंह पटेल ने बताया कि राष्ट्रीय पशु रोग निवारण कार्यक्रम के तहत चलाए जा रहे ब्रुसेला सेला टीकाकरण कार्यक्रम में मध्य प्रदेश पूरे देश में पहले स्थान पर आया है। कितने? पहले स्थान पर आया है। और राष्ट्रीय पशु रोग नियंत्रण कार्यक्रम के तहत प्रदेश में 1 जनवरी से 31 मार्च 2022 तक ब्रुसेला टीकाकरण कार्यक्रम चलाया गया। इसमें चार से आप लेख देखेंगे पाँच आठ माह की गौ भैंस वंशीय बच्चियों का टीकाकरण कराया गया है। और मध्य प्रदेश में सत्रह लाख इकतालीस हजार नौ सौ सत्तर टीकाकरण की जानकारी इनॉप पोर्टल पर दर्ज की गई है, जो आप देखें देश में सर्वाधिक है। इसके अलावा आप देखेंगे प्रदेश में दो करोड़ छिहत्तर लाख तिरसठ हजार नौ सौ अड़सठ गौ भैंस वंशीय पशुओं को यूआईडी टैक्स टैक्स लगाए गए हैं। उन इनका पंजीकरण भी इनॉप पोर्टल पर किया गया है। यह संख्या भी देश में सर्वाधिक आपको देखने को मिलेगी। और याद रहे, देश में राष्ट्रीय पशु रोग नियंत्रण कार्यक्रम के तहत सभी राज्यों में ब्रुसेला टीकाकरण कार्यक्रम क्रियान्वित किया जा रहा है। और ब्रूसो ब्रूसिलोसिस रोग गौ भैंस वंशीय पशुओं में प्रजनन संबंधी बीमारी है, जो जो आप देखें ब्रूसो ब्रूसिलोसिस एवोर्टस जीवाणु के कारण होती है। रोग के लक्षणों में आप देखिए बुखार, गर्भावस्था के अंतिम चरण में गर्भपात हो जाना, बांझपन, हीट में देरी, लैक्टेशन में बाधा आदि से बच्चों की बच्चियों की हानि और दूध उत्पादन में कमी होती है इस रोग की वजह से। और चार चार से आठ माह की गौ भैंस वंशीय बच्चियों के जीवन काल में एक बार टीकाकरण करें, उन्हें ब्रूसो ब्रूसिलोसिस रोग से बचाया जा सकता है। यह रोग पशुओं से मनुष्यों में भी फैल सकता है। इस रोग के प्रभाव से मनुष्य एवं स्त्रियों में प्रजनन संबंधी समस्या हो सकती है। इस रोग को किसी उपचार के अभाव में टीकाकरण द्वारा ही रोका जा सकता है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगली खबर आप देखेंगे सात अप्रैल 2022 को मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने मध्य प्रदेश के कटनी जिले के इस्लामाबाद में मुख्यमंत्री बिजली बिलों से राहत योजना 2022 का शुभारंभ किया है। और कोविड काल की अवधि के अवधि के प्रदेश के 88 लाख बिजली उपभोक्ताओं के एक किलो वाट तक भार वाले पात्र घरेलू कनेक्शन पर 31 अगस्त 2022 तक का चौसठ यानी कि 6400 करोड़ रुपए से अधिक के बिजली बिल माफ कर दिए गए हैं और जिसे राज्य सरकार भरेगी अब। और जिन उपभोक्ताओं ने समाधान योजना 2021 के अंतर्गत स्थगित राशि के विरुद्ध भुगतान किए हैं, उन्हें भी आगामी बिलों में समायोजित किया जाएगा। और कटनी जिले के आप देखें पांच उनतीस लाख चवालीस हजार रुपए के बिल इस योजना में माफ होंगे। और याद रहे, मध्य प्रदेश क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी कार्यालय कार्य क्षेत्र के भोपाल, नर्मदापुरम, ग्वालियर, चंबल संभाग के अंतर्गत तीन सौ बासठ वितरण केंद्रों पर समारोह पूर्वक कार्यक्रम आयोजित कर शिविर आयोजित किए गए हैं। और मध्य प्रदेश क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी ने कहा है कि राज्य शासन द्वारा जारी मुख्यमंत्री विद्युत बिलों में राहत योजना 2022 के अंतर्गत कंपनी द्वारा कार्य क्षेत्र के सभी 16 जिलों में एक साथ कार्यक्रम आयोजित कर पहले ही दिन लगभग आप देखिए अठारह हजार पाँच सौ सतासी उपभोक्ताओं से आवेदन प्राप्त कर 33 करोड़ 15 लाख से अधिक राशि माफ कर प्रमाण पत्र का वितरण किया गया है। और कंपनी ने कहा है कि स्थायी रूप से विक्षेपित उपभोक्ताओं को योजना का लाभ लेने एवं पुनः कनेक्शन संयोजित कराने के लिए विद्युत प्रदाय सहायता के प्रावधान के अनुसार औपचारिकता पूर्ण करना अनिवार्य होगा। पात्र उपभोक्ता योजना में मिलने वाले लाभ को 1 अप्रैल 2022 के बाद जारी देखों में देख रे देख सकेंगे। क्या कर सकेंगे? देख सकेंगे। और अगली खबर है 7 अप्रैल 2022 को। 7 अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस भी मनाया जाता है। डब्ल्यू एच ओ के बारे में सुने हैं? तो उसकी स्थापना हुई थी, बताइए कब हुई थी स्थापना, कहाँ हेडक्वार्टर है उसका, क्वेश्चन पूछ लेता है। तो 7 अप्रैल को मध्य प्रदेश शासन, मध्य प्रदेश राज्य शासन ने ऊर्जा साक्षरता अभियान में नागरिकों को प्रोत्साहन करने के लिए राज्य जिला स्तरीय ऊर्जा ऊषा अवार्ड देने का निर्णय लिया है। और दोनों अवार्ड आप देखिए छह श्रेणियों में दिए जाएंगे। राज्य स्तरीय अवार्ड का चयन प्रबंध संचालक ऊर्जा विकास निगम की अध्यक्षता में गठित कमेटी और जिला स्तरीय अवार्ड का चयन जिला अध्यक्ष की अध्यक्षता में गठित कमेटी द्वारा किया जाएगा। अवार्ड के रूप में ऊर्जा दक्ष उपकरण जैसे पंखे, star rated LED tubelight bulb और अन्य बी स्टार रेटेड उपकरण और प्रमाण पत्र दिया जाएगा। और ऊषा अवार्ड प्रदेश में प्रति माह ऊर्जा साक्षरता अभियान में सर्व, सर्वाधिक पंजीकरण संख्या के आधार पर प्रदेश के प्रथम जिले को, प्रति माह सर्टिफिकेशन संख्या के आधार पर प्रदेश के प्रथम जिले को ऊर्जा संरक्षण संहिता अपनाने वाले उत्कृष्ट इमारतों और अन्य भवनों जो ऊर्जा बचत प्रमाणित करते हैं को दिया जाएगा। और इस अभियान में उत्कृष्ट कार्य करने वाले विश्वविद्यालय, विभाग, उद्योग और संस्थान को प्रथम, द्वितीय और तृतीय और संतावना पुरस्कार दिया जाएगा। ऊर्जा ऊर्जा दक्षता के क्षेत्र में प्रदेश में सर्वोत्कृष्ट प्रदर्शन करने वाले जिला अक्षय ऊर्जा अधिकारी को राज्य स्तरीय पुरस्कार दिया जाएगा। ऊषा अवार्ड जिला अभियान में सर्वाधिक पंजीयन एवं सर्टिफिकेशन करने वाले सबसे उत्कृष्ट स्कूल, कॉलेज और शासकीय कार्यालय को प्रथम पुरस्कार मिलेगा। और जिले में ऊर्जा दक्षता अपनाने वाले सबसे उत्कृष्ट व्यक्तियों और संस्थाओं को प्रथम, द्वितीय और तृतीय और संतावना पुरस्कार दिया जाएगा। पंजीयन कराने वाले सबसे उत्कृष्ट किसान गृहिणी को भी प्रथम, द्वितीय और तृतीय और संतावना पुरस्कार दिया जाएगा। प्रथम, द्वितीय, तृतीय और संतावना पुरस्कार की एक श्रेणी अन्य श्रेणी विशेष उपलब्धि के लिए भी निर्धारित की गई है। किसान का चयन उनके द्वारा ऊषा अभियान से जुड़ने और कृषि क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य जैसे ड्रिप इरिगेशन, सोलर पंप आदि सम्मिलित किए जा सकते हैं। और गृहिणी का चयन उनके द्वारा ऊषा अभियान से जुड़ने और ऊर्जा बचत के लिए उन्नत सुझाव के आधार पर किया जाएगा। अन्य विशेष उपलब्धि श्रेणी में जिला स्तर पर ऊर्जा साक्षरता अभियान पर किसी व्यक्ति, संस्थान, शासकीय कार्यालय, स्कूल, कॉलेज आदि के उत्कृष्ट प्रदर्शन, विशेष सहयोग और अथवा उपलब्धि शामिल होगी। इसमें ये भी आपको देखने को मिलेगा।
अगली खबर आप देखेंगे, ये आप देखेंगे कि 7 अप्रैल 2022 को मध्य प्रदेश के चिकित्सा शिक्षा मंत्री विश्वास कैलाश सारंग ने मेडिकल नॉलेज शेयरिंग मिशन कार्यक्रम शुभारंभ किया है। इस मिशन से राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर चिकित्सा शिक्षा और चिकित्सीय उपचार की नवीनतम तकनीक, नवाचार एवं शोध के विभिन्न आयामों को मध्य प्रदेश के चिकित्सकों एवं चिकित्सा छात्रों तक पहुंचाया जाएगा और इस मिशन में विभिन्न आयामों पर कार्य किया जाएगा और देश विदेश के विभिन्न चिकित्सा संस्थानों संस्थानों शासकीय एवं निजी के साथ शिक्षा, अनुसंधान और उपचार के लिए एमओयू पर हस्ताक्षर किए जाएंगे। और इस मिशन के तहत चिकित्सीय छात्रों एवं चिकित्सकों के लिए training, capacity building, knowledge exchange, exposure visit programme आदि कार्यक्रम तैयार किए जाएंगे। Knowledge exchange inter interactive digital platform विकसित किया जाएगा और जिससे आप देखिए चिकित्सीय छात्र एवं चिकित्सक अपने अनुभवों, रिसर्च कार्यों एवं अन्य नवाचारों को एक दूसरे से डिजिटल रूप से साझा कर सकेंगे। और नवीनतम तकनीकी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एआई का एवं गूगल तथा माइक्रोसॉफ्ट आधारित आधुनिक सॉफ्टवेयर का उपयोग चिकित्सा शिक्षा चिकित्सीय व्यवस्था क्षेत्र में किया जाएगा। और इस मिशन के अंतर्गत ही शासकीय एवं निजी चिकित्सा संस्थान जैसे Shankar Nethralaya Chennai, Tata cancer hospital Mumbai, Fortis Gurgaon, Apollo hospital के साथ सुपर स्पेशलिटी शल्य चिकित्सा के क्षेत्र में मेडिकल रोबोटिक्स के उपयोग, चिकित्सा पद्धति और गंभीर बीमारियों के उपचार के लिए चिकित्सीय एवं शैक्षणिक आदान प्रदान भी किया जाएगा। और अमेरिका की कोलंबिया यूनिवर्सिटी के साथ बोन मेरो ट्रांसप्लांट एवं एवं एमोरी यूनिवर्सिटी के साथ संक्रामक बीमारियों के उपचार चिकित्सा शोध के लिए एमओयू पर हस्ताक्षर किया जाएगा। और इसमें आप देखेंगे देश एवं विश्व के विभिन्न विधाओं के ख्याति प्राप्त चिकित्सकों द्वारा प्रदेश के मरीजों की जटिल बीमारियों के उपचार के लिए एमओयू पर हस्ताक्षर किया जाएगा और जिसमें हेल्थ कैंपस, चिकित्सा परामर्श सुविधा एवं शल्य चिकित्सा की व्यवस्था चिकित्सा महाविद्यालय के हॉस्पिटल में किया जाएगा। और डिजिटल प्लेटफॉर्म विकसित कर प्रदेश के चिकित्सकों, इस चिकित्सा छात्रों को के साथ ही प्रदेश से चिकित्सा शिक्षा प्राप्त कर देश विदेश के प्रसिद्ध चिकित्सा संस्थानों में कार्य करने वाले चिकित्सकों को डिजिटल प्लेटफॉर्म पर रजिस्ट्रेशन कर जोड़ा जाएगा और चिकित्सा क्षेत्र में किए जा रहे शोध कार्यों और नवाचारों को डिजिटल रूप में प्रकाशित भी किया जाएगा। एआई तकनीक के उपयोग से TB, brain stroke, brain tumour, दिल की बीमारी, कैंसर जैसे लीवर, प्रोस्टेट, ब्लेड ब्लैडर, पेट के cancer, breast cancer, bone cancer एवं थायराइड बीमारी की प्राथमिक स्तर पर पहचान और एआई आधारित डिजिटल पैथोलॉजी से मरीजों की जांच के आयामों को विकसित किया जाएगा। मेडिकल कॉलेज के अस्पतालों में मरीजों के जांच एवं उपचार के डाटा को एकत्रित कर सॉफ्टवेयर आधारित मशीन लर्निंग से जांच उपचार के विभिन्न एल्गोरिथम को तैयार किया जाएगा, जिससे चिकित्सकों एवं चिकित्सा छात्रों को मरीजों के इलाज और उपचार में मदद मिलेगी सकेगी। मेडिकल नॉलेज शेयरिंग मशीन के माध्यम से नवीन मेडिकल डिवाइस के शोध एवं विकास के लिए गांधी मेडिकल कॉलेज में इंक्यूबेशन सेंटर को विकसित किया जाएगा और जिससे चिकित्सकों या चिकित्सा छात्रों को नए चिकित्सा उपकरणों को मरीजों की आवश्यकता अनुसार शोध करने और विकसित करने का अवसर मिल सकेगा। और प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना में चिकित्सा, नर्सिंग एवं पैरामेडिकल के छात्रों को विशेष ट्रेनिंग देकर उनके कार्य क्षेत्र में दक्षता प्रदान करने के लिए स्किल डेवलपमेंट कार्यक्रम प्रारंभ किया जाएगा। और मेडिकल नॉलेज शेयरिंग मिशन को वैश्विक पटल पर स्थापित करने के उद्देश्य से वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, यूनिसेफ, विश्व बैंक सहित अंतर्राष्ट्रीय स्तर की संस्थाओं को भी साथ में जोड़ने का प्रयास किया जाएगा। अच्छी पहल है, आप देखेंगे, ठीक है। अगली खबर है, आप देखिए 10 अप्रैल 2022 को मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने रामनवमी के अवसर पर अवसर पर श्री रामराजा सरकार मंदिर परिसर ओरछा में श्री राम राज्य कला दीर्घा का अवलोकन किया है। ये ओरछा आप देखिए निवाड़ी जिले में पड़ता है, जो नया जिला बना था ना। इस अवसर पर पर पवित्र बेतवा नदी के तट पर भगवान श्री राम की प्रीति श्रद्धा प्रकट करने के लिए दीपोत्सव में एक साथ पांच लाख दिए जलाए गए हैं। रामनवमी का पर्व पूरे राज्य में उत्साह श्रद्धा के साथ मनाया जाता है। ओरछा, चित्रकूट, उज्जैन, उमरिया, शहडोल, विदिशा, राजगढ़, शिवपुरी, नीमच, रतलाम, छिंदवाड़ा, पन्ना सहित बारह जगहों पर आप देखेंगे श्री राम जन्मोत्सव का भव्य आयोजन किया गया। और श्री राम राजा सरकार मंदिर परिसर में ओरछा में संस्कृति विभाग द्वारा भगवान श्री राम पर केंद्रित राम राज्य आर्ट गैलरी तैयार की गई है। और इसमें भारत के लगभग सभी राज्यों की लोकगीत शैली में भगवान श्री राम के एक दूसरे एक एक रूप का चित्रण किया गया है। इस आर्ट गैलरी में भगवान राम के छत्तीस गुणों, उनकी विशेषता को चित्रों के माध्यम से व्यक्त किया गया है। और इसके साथ ही उनके राज्याभिषेक कार्यक्रम को झा, झांकी के रूप में कलात्मक रूप से प्रदर्शित किया गया है। भगवान राम पूरे देश में केवल ओरछा में एक राजा के रूप में पूजनीय है, ये भी याद रखिएगा। अगली खबर की तरफ चलते हैं। 9 अप्रैल 2022 को नई दिल्ली के विज्ञान भवन में आयोजित पुरस्कार वितरण समारोह में उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने टीकम जोशी को थिएटर के क्षेत्र में विशिष्ट योगदान के लिए संगीत नाटक अकादमी अवार्ड दिया है। टीकम जोशी को भोपाल के भोपाल के टीकम जोशी ने अभिनय में विशेषज्ञता के साथ 2001 में राष्ट्रीय नाट्य विद्यालय से स्नातक पूर्ण किया है। और याद रहे, मध्य प्रदेश सरकार के संस्कृति विभाग ने 30 मार्च को जोशी को MP स्कूल ऑफ ड्रामा का निदेशक नियुक्त किया था। जोशी के अतिरिक्त अर्जुन सिंह ध्रुव को भी लोक एवं जनजातीय नृत्य के लिए संगीत नाटक अकादमी अवार्ड प्रदान किया गया है। तो इन पुरस्कारों से भी आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। अगली खबर है आपकी 11 अप्रैल 2022 को मध्य प्रदेश के चिकित्सा शिक्षा मंत्री विश्वास कैलाश सारंग ने गांधी मेडिकल कॉलेज के ऑडिटोरियम से मेडिकल नॉलेज एक्सचेंज प्रोग्राम की शुरुआत की है और साथ ही आप देखें ब्रोशर का विमोचन भी किया है। और इस अवसर पर चिकित्सा शिक्षा मंत्री ने घोषणा की है कि जीएमसी का ऑडिटोरियम वातानुकूल बनेगा और सभी मेडिकल कॉलेजों में विद्यार्थियों की सुविधा के लिए रिक्रिएशन सेंटर स्थापित किए जाएंगे।
और हमीदिया की इमरजेंसी विभाग को नंबर वन बनाया जाएगा इसमें। और इस नॉलेज एक्सचेंज प्रोग्राम के जरिए एक दूसरे की बौद्धिक क्षमता का आदान प्रदान किया जाएगा और इसके जरिए इंस्टीट्यूट सहित विशेषज्ञ डॉक्टर्स से भी एमओयू किया जा रहा है और जो अपनी विधाओं के जरिए ज्ञान को साझा करेंगे। और चिकित्सा शिक्षा मंत्री ने युवा डॉक्टर्स से mp गांव गांव और नॉलेज शेयरिंग पोर्टल के जरिए ज्यादा से ज्यादा जुड़ने की अपील भी की है। और आयुष चिकित्सा शिक्षा निशांत वरवड़े ने बताया कि तेरह बिंदुओं पर आधारित नॉलेज शेयरिंग मिशन सेल की स्थापना की गई है और मध्य प्रदेश के नवाचारों का फायदा पूरे प्रदेश को मिले, इस दिशा में कार्य किए जा रहे हैं। और आईआईटी इंदौर के साथ मेडिकल इंक्यूबेशन सेंटर की शुरुआत की जाएगी और यह सेंटर शुरू करने वाला मध्य प्रदेश देश का पहला राज्य होगा। मध्य प्रदेश देश का पहला राज्य होगा इसमें। अगली खबर की तरफ चलते हैं हम लोग। ग्यारह अप्रैल 2022 को मध्य प्रदेश परिवहन आयुक्त मुकेश जैन ने ग्रामीण परिवहन नीति के क्रियान्वयन पर अधिकारियों से चर्चा के दौरान बताया कि प्रस्तावित नवीन परिवहन नीति के तहत रूरल ट्रांसपोर्ट क्रेडिट मॉडल को एक मई 2022 से आगामी छह माह तक पायलट प्रोजेक्ट के रूप में विदिशा जिले में क्रियान्वित किए जाने के लिए राज्य सरकार द्वारा निर्देश दिए गए हैं। और इसमें याद रखिए, ग्रामीण अंचलों में सुगम एवं सस्ती लोक परिवहन सेवा उपलब्ध कराने के लिए परिवहन विभाग द्वारा अटल बिहारी वाजपेयी सुशासन एवं नीति विश्लेषण संस्थान भोपाल के सहयोग से प्रदेश में नवीन ग्रामीण परिवहन नीति प्रस्तावित की गई है। और इस पायलट प्रोजेक्ट के सफल होने पर पूरे प्रदेश में इसे रोल आउट किए जाने की योजना है। और याद रहे, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने विगत दिनों ग्रामीण क्षेत्रों में परिवहन व्यवस्था के पुनः सुचारू संचालन के लिए परिवहन नीति लाने के निर्देश भी दिए हैं। और ग्रामीण परिवहन परिवहन के लिए विदिशा जिले में कुल छिहत्तर ग्रामीण मार्गों को चिन्हित किया गया है और जिनकी कुल लंबाई आप देखेंगे एक हज़ार पाँच सौ तेरह किलोमीटर है। और इन ग्रामीण मार्गों एवं इनके आसपास पाँच सौ छियालीस ग्राम ग्राम स्थित हैं और जिससे आप देखें चार लाख सत्तर हजार ग्रामीण जनसंख्या प्रस्तावित नीति से लाभान्वित होगी। और प्रस्तावित ग्रामीण परिवहन नीति के तहत मार्ग पर सात प्लस एक, बीस प्लस एक बैठक क्षमता के वाहनों के संचालन की अनुमति होगी। और इस ग्रामीण परिवहन सेवा के लिए संचालित वाहनों पर मध्य प्रदेश के मोटर यान अधिनियम उन्नीस सौ इक्यानवे के तहत देय मासिक मोटर यान कर में पूरी छूट दी जाएगी। और इसके अलावा आप देखिए, परिवहन सेवा के रूप में निरंतर छह माह तक संचालित वाहनों के संचालकों द्वारा उक्त संचालन से अर्जित किए गए रूरल ट्रांसपोर्ट क्रेडिट के विरुद्ध निर्धारित मूल्य अनुसार प्रोत्साहन राशि आगामी छह माह में वाहन संचालक को प्रदान की जाएगी। और इस योजना के तहत इच्छुक वाहन संचालक वैध प्रपत्र होने पर जिला परिवहन कार्यालय में आकर अथवा परिवहन विभाग की वेबसाइट पर जाकर निर्धारित छिहत्तर ग्रामीण मार्गों में से किसी एक मार्ग पर अथवा आपस में जुड़े हुए एक से अधिक मार्गों पर वाहन संचालन के लिए परमिट प्राप्त करने का आवेदन भी कर सकते हैं। इससे क्या रहे कि ग्रामीण क्षेत्रों में भी आसानी से आवाजाही हो सके। अगली खबर ग्यारह अप्रैल 2022 की है।
इस दिन क्या हुआ? मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने रायसेन जिले की गैरतगंज तहसील के कहू कहूला ग्राम में आयोजित जल संसद में जल अभिषेक अभियान की शुरुआत की है। और इस अवसर पर मुख्यमंत्री ने प्रदेश के बावन जिलों के पाँच हजार अमृत सरोवर का वर्चुअल शुभारंभ और पुष्कर धरोहर समृद्धि अभियान में दस हजार कार्यों का भी शुभारंभ किया है। और मुख्यमंत्री ने जल शक्ति अभियान की आयोजना का विमोचन भी किया है। और उन्होंने जल संचयन के लिए अपने खेतों में तालाब बनवाने वाले पांच सौ इक्यावन जल योद्धाओं में से तीन जल योद्धाओं को सम्मानित भी किया है। और इस वर्ष प्रदेश में पांच हजार से अधिक अमृत सरोवर बनाए जाएंगे। इनका कार्य जून माह तक अथवा अगले वर्ष मार्च माह तक पूरा हो जाएगा। और जल संरक्षण के लिए बड़ी संख्या में छोटी-छोटी जल संरचनाओं के संरक्षण का कार्य भी किया जाएगा। अब आप देखिए कहीं खाली भूमि पड़ी हुई है, वहां अगर आप देखिए छोटा सा तालाब बना दिया जाए, अब बरसात होगी तो पानी रुकेगा, पानी रुकेगा तो धरती में जाएगा, धरती में जाएगी तो आपकी जो वाटर क्षमता है वो ऊपर आएगी। अभी आप देखिए, पहले आप लोगों ने देखा होगा थोड़ा सा गड्ढा करते थे, कुआं खोदते थे, पानी निकल आता था। आज आप देखिए गहराई में जाते जा रहे हैं, पानी और नीचे जाता जा रहा है। तो इस ओर भी ध्यान देना होगा। अगली खबर की तरफ चलते हैं। ये ग्यारह अप्रैल 2022 को मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने दमोह में पिछड़ा वर्ग कल्याण के जननायक महात्मा ज्योतिबा फूले की एक सौ पंचानवीं जयंती समारोह में विभिन्न घोषणाएं की हैं। और इस अवसर पर मुख्यमंत्री ने घोषणा की कि अब हर साल महात्मा ज्योतिबा फूले की जयंती पर शासकीय कर्मचारियों के लिए ऐच्छिक अवकाश रहेगा और पिछड़ा वर्ग सहित गरीबों, दलितों के उत्थान और बालिकाओं की शिक्षा के लिए महात्मा ज्योतिबा फूले और उनकी धर्मपत्नी सावित्रीबाई फूले ने महत्वपूर्ण कार्य किए और अतः उनके विचारों को दृष्टिगत रखते हुए मध्य प्रदेश सरकार उनकी जीवनी को शैक्षणिक पाठ्यक्रम में शामिल करेगी। और दमोह जिले के लिए स्वीकृत एक सीएम राइज स्कूल का नाम महात्मा ज्योतिबा फूले के नाम पर रखा होगा। और मुख्यमंत्री ने घोषणा की है कि अब प्रत्येक वर्ष महात्मा ज्योतिबा फूले की जयंती को अलग-अलग स्थानों पर धूमधाम से मनाया जाएगा। और उन्होंने दमोह जिले की बटियागढ़ ग्राम पंचायत को नगर पंचायत का स्वरूप दिए जाने की भी घोषणा की है। और महात्मा ज्योतिबा फूले का पूरा जीवन महिलाओं, गरीबों, किसानों के लिए संघर्ष में बीता है। उन्होंने महिला क्षेत्र शिक्षा के क्षेत्र में नई क्रांति पैदा की और विधवा विवाह का की मुहिम चलाई। और यही कारण रहा है कि मुंबई में वर्ष अठारह सौ अट्ठासी में हुई किसान सभा में उन्हें महात्मा की उपाधि दी गई थी। अब आप लोग सोच के देखिए, अगर कोई आप देखिए किसी का पति किसी भी कारण से डेथ हो जाती है उसकी, तो आप देखिए उसे भी चिता में जला दिया जाता था, आग में फेंक दिया जाता था। आप देखिए कि उसे विवाह करने की, दोबारा विवाह करने की अनुमति नहीं थी। बहुत सारी इस तरह की बुराइयां समाज में विद्यमान थी, उन्हें हटाने में इन महापुरुषों का योगदान रहा है। और उस समय आप देखिए हमारे जो धर्मगुरु थे वो सही मानते थे।
और इस अवसर पर मुख्यमंत्री ने विगत तीन वर्षों के मध्य प्रदेश महात्मा ज्योतिबा फुले पिछड़ा वर्ग सेवा राज्य पुरस्कार वितरित किए हैं। और 2017-18 के लिए डबरा के डॉक्टर हुकुम सिंह कुशवाहा को, 2018-19 के लिए उमरिया के बी आर सातपुते और 2019-20 के लिए रीवा के आर एन पाटिल को दो दो लाख रुपए के चेक और प्रशस्ति पत्र भेंट किए गए हैं इनके द्वारा। ठीक है, तो ये भी आप लोगों को याद रखना है। अगली खबर की तरफ चलते हैं हम लोग। ये 12 अप्रैल 2022 को मध्य प्रदेश पावर जनरेटिंग कंपनी द्वारा बिजनेस ट्रांसफॉर्मेशन और डिजिटाइजेशन के लिए इंटरप्राइजेज रिसोर्स प्लानिंग क्रियान्वयन के लिए एक्सचेंजर का चयन किया है। और मध्य प्रदेश पावर जनरेटिंग कंपनी की ईआरपी परियोजना की शुरुआत गत दिवस एक समारोह में हुई है। और एक्सचेंजर एक वैश्विक प्रबंधन परामर्श और पेशेवर सेवा फर्म है जो रणनीति परामर्श और डिजिटल प्रौद्योगिकी और संचालन सेवाएं प्रदान करती है। और एक्सचेंजर फॉर्च्यून ग्लोबल कंपनी है और विश्व की अग्रणी आईटी कंपनियों में से एक एक्सचेंजर को पावर जनरेशन सेक्टर में ईआरपी क्रियान्वयन का बेहद अनुभव भी है इस कंपनी को। ठीक है, अगली खबर की तरफ चलें तो आप देखेंगे ये 12 अप्रैल 2022 को मध्य प्रदेश के राज्यपाल मंगू भाई पटेल ने मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान सहित अन्य लोगों को Kushabhau Thackeray international convention centre में चैंपियन ऑफ चेंज अवार्ड से सम्मानित किया है। चैंपियन ऑफ चेंज अवार्ड समारोह में सम्मानित होने वाले अन्य विभूतियों में पंडवानी पंडवानी लोक शैली की गायिका तेजन बाई, राज्यसभा सांसद सैयद जफर इस्लाम, पूर्व महापौर इंदौर मालिनी लक्ष्मण सिंह गौड़, आविष्कारक बनवारी लाल चौकसी, पूर्व लोकसभा सांसद डॉक्टर भागीरथ प्रसाद, भारतीय शास्त्रीय संगीत कला पनी कॉम कॉम कली और सेवा धर्म आश्रम उज्जैन के संस्थापक सुधीर भाई गोयल, संचालक दैनिक भास्कर कार्ब लिमिटेड गिरीश अग्रवाल, भारतीय सिने अभिनेता पीयूष मिश्रा, उद्यमी मनन दीक्षित, भारतीय टेलीविजन अभिनेत्री Divyanka Tripathi, chairman chairman Dilip Buildcon limited Dilip Suryavanshi, Dhrupad Guru Abhijit Sukhdane, वक्ता और लेखक Arya Chavda, chairman R Sai logistics India private limited Rohit Singh Tomar और प्रदेश की पहली महिला पर्वतारोही मेघा परमार, वरिष्ठ पत्रकार news anchor ABP Vikas Bhadauria, president camp Priyanka Trivedi Dwivedi और प्रबंध संचालक Narmada health group doctor Renu Sharma, बाल रोग विशेषज्ञ doctor Prakash Jain, founder LO DG Mayur Sethi और कार्यपालिक सचिव ज्ञान गंगा ग्रुप रजनीत रजनीश जैन आदि शामिल है इसमें। ठीक है, और चैंपियन ऑफ चेंज पुरस्कार interactive forum on Indian economy संस्था भारत सरकार द्वारा देश में चिन्हित कुल 115 आशावादी जिलों में गांधीवादी मूल्यों, सामुदायिक सेवा और सामाजिक विकास को अपने सकारात्मक प्रयासों से बढ़ावा देने वाले राजनेता, सामाजिक कार्यकर्ता, उद्यमियों को दिया जाता है।
और interactive forum on Indian economy संस्था प्रतिवर्ष भारत में अंतर्राष्ट्रीय, राष्ट्रीय और राज्य स्तर पर चैंपियन ऑफ चेंज पुरस्कार का आयोजन करता है। इस अवार्ड को आमतौर पर राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, राज्यपाल या भारत के एक प्रमुख व्यक्ति द्वारा प्रस्तुत किया जाता है। और पुरस्कार विजेताओं का चयन न्यायमूर्ति के जी बालकृष्णन, भारत के पूर्व मुख्य न्यायाधीश और एन एच आर सी के एन एच आर सी के पूर्व अध्यक्ष की अध्यक्षता में शीर्ष संवैधानिक जूरी पैनल द्वारा किया जाता है। और interactive forum on Indian economy संस्था भारत सरकार से मान्यता प्राप्त अस्सी जी आठ ए के अनु, अनुरूप गैर लाभकारी कंपनी है, जो महात्मा गांधी के मूल्यों को बढ़ावा देने वाले 115 आकांक्षात्मक जिलों जिलों सहित ग्रामीण भारत की महिलाओं और बच्चों के विकास और कल्याण के लिए काम करती है। Nandan Jha champion of change पुरस्कार के अध्यक्ष हैं। इसकी स्थापना 2011 में की गई थी। चैंपियन ऑफ चेंज मध्य प्रदेश पुरस्कार साहस, सामुदायिक सेवा और समावेशी सामाजिक विकास के मूल्यों को बढ़ावा देने के लिए एक राज्य पुरस्कार है। यह पुरस्कार महिला स्वतंत्रता सेनानी रानी लक्ष्मीबाई के दृष्टिकोण से पेड़ा ले पेड़ा लेकर शुरू किया गया था। यह पुरस्कार विजेताओं का चयन न्यायमूर्ति ज्ञान सुधा मिश्रा, सुप्रीम कोर्ट की पूर्व न्यायाधीश की अध्यक्षता में संवैधानिक जूरी के सदस्यों द्वारा किया जाता है। तो ये भी आप लोग याद रख सकते हैं। अगली खबर की तरफ चलते हैं। ये आप देखेंगे 22 अप्रैल 2022 को देश में अपनी तरह के सबसे पहले और सबसे आधुनिक रेडियो फ्रिक्वेंसी स्मार्ट मीटर का विशाल प्रोजेक्ट संचालित करने वाली मध्य प्रदेश पश्चिम क्षेत्र बिजली वितरण कंपनी को देश का प्रतिष्ठित स्कॉच सिल्वर अवार्ड दिया गया है। स्कॉच सिल्वर अवार्ड दिया गया है। और इस अवार्ड के लिए देश के विभिन्न बिजली कंपनियां, राज्यों के ऊर्जा विभाग, बैंक, शासकीय सेवा उपलब्ध कराने वाली संस्थाएं और तकनीकी संस्थाएं आदि शामिल थी। और पश्चिम क्षेत्र बिजली वितरण कंपनी ने श्रेष्ठ सेवाओं योजना के कार्यों की स्कॉच टीम के साथ सर्वोत्तम प्रस्तुति, वोटिंग और अन्य मापदंडों को पूरा करते हुए सिल्वर अवार्ड हासिल किया है। और याद रहे, महू इंदौर शत प्रतिशत स्मार्ट मीटर वाला मध्य प्रदेश का पहला शहर है। वहीं इंदौर, उज्जैन, रतलाम, देवास, खरगोन आदि में अब तक पौने तीन लाख मीटर स्मार्ट मीटर लगाए जा चुके हैं। और 2003 में स्थापित स्कॉच अवार्ड उन लोगों, परियोजनाओं और संस्थाओं को दिया जाता है जो भारत को एक बेहतर राष्ट्र बनाने के लिए अतिरिक्त प्रयास करते हैं। क्या करते हैं? अतिरिक्त प्रयास करते हैं। अगली खबर है, हाल ही में मध्य प्रदेश शासन ने ऊर्जा साक्षरता अभियान ऊषा में सक्रिय भाग लेने वालों को प्रोत्साहित प्रोत्साहित करने के लिए राज्य एवं जिला स्तरीय अवार्ड देने का निर्णय लिया है। और इसमें आप देखेंगे राज्य स्तरीय अवार्ड के लिए छह श्रेणियां निर्धारित की गई हैं। पितिमा अभियान में पंजी पंजीयन संख्या के आधार पर प्रदेश के प्रथम जिले को उत्कृष्ट जिला पंजीयन की श्रेणी में पुरस्कृत किया जाएगा। और इसी तरह पितिमा सर्टिफिकेशन संख्या के आधार पर प्रदेश के प्रथम जिले को उत्कृष्ट जिला सर्टिफिकेशन श्रेणी में पुरस्कृत किया जाएगा। और ऊर्जा संरक्षण भवन संहिता अपनाने वाली उत्कृष्ट इमारतों और अन्य भवन जो प्रमाणित ऊर्जा बचत प्रदर्शित प्रदर्शित करेंगे को ऊर्जा संरक्षण भवन संहिता अपनाने वाली उत्कृष्ट इमारतें श्रेणी में पुरस्कृत किया जाएगा। और उत्कृष्ट कार्य करने वाली संस्थाएं श्रेणी में प्रदेश स्तर पर अभियान के क्रियान्वयन में उत्कृष्ट कार्य करने वाले विश्वविद्यालय, विभाग, उद्योग आदि को पुरस्कृत किया जाएगा।
और ऊर्जा दक्षता के क्षेत्र में उत्कृष्ट प्रदर्शन करने वाले जिला अक्षय ऊर्जा अधिकारी श्रेणी में प्रदेश में सर्वोत्कृष्ट प्रदर्शन करने वाले अक्षय ऊर्जा अधिकारी को पुरस्कृत किया जाएगा। और इसमें आप देखेंगे प्रति माह सबसे उत्कृष्ट कॉलेज श्रेणी में degree polytechnic engineering medical college का चयन किया जाएगा। ऊर्जा साक्षरता अभियान ऊषा में सबसे उत्कृष्ट प्रदर्शन करने वाले शासकीय कार्यालय को भी पुरस्कृत किया जाएगा। और ऊर्जा दक्षता बनाने वाले सबसे उत्कृष्ट व्यक्ति संस्था श्रेणी में जिला स्तर पर ऊर्जा दक्षता के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य करने वाले व्यक्ति या संस्था को पुरस्कार दिया जाएगा। और ऊर्जा साक्षरता अभियान उत्कृष्ट किसान श्रेणी में ऊषा से जुड़ने और किसी क्षेत्र में ऊर्जा दक्षता अपनाने की प्रामाणिक जानकारी देने पर किसान को पुरस्कृत किया जाएगा। इसी तरह ऐसी गृहिणी जो ऊषा से जुड़ी है, किसी शासकीय नौकरी में नहीं है, उसने ऊर्जा बचत के लिए उन्नत सुझाव दिया है, को पुरस्कृत किया जाएगा। और इसके अलावा अन्य विशेष उपलब्धि श्रेणी में पुरस्कार जिला स्तर पर ऊर्जा साक्षरता अभियान में किसी भी व्यक्ति, संस्था, संस्थान, शासकीय कार्यालय, स्कूल, कॉलेज आदि के उत्कृष्ट प्रदर्शन, विशेष सहयोग एवं उपलब्धि के लिए दिया जाएगा। और ऊषा अवार्ड प्रदेश एवं ऊषा अवार्ड जिला से संबंधित सारी जानकारी मध्य प्रदेश के ऊषा विकास निगम की वेबसाइट पर अपलोड की जाएगी। अवार्ड प्रदेश में स्थित चयनित श्रेणियों के स्कूल, कॉलेज, कार्यालय, संस्थान, व्यक्ति विशेष को ही दिया जाएगा। अवार्ड के रूप में ऊर्जा दक्ष उपकरण, पंखे, star rated LED, tubelight, bulb और अन्य बीई स्टार रेटेड उपकरण प्रमाण पत्र दिया जाएगा। और याद रहे, ग्लोबल वार्मिंग और जलवायु परिवर्तन की चुनौतियों से निपटने के लिए मध्य प्रदेश शासन ने जन भागीदारी सुनिश्चित करते हुए विश्व में अनूठा ऊर्जा साक्षरता अभियान प्रारंभ किया है और इसमें लोगों को ऊर्जा की बचत, लाभ और संरक्षण की जानकारी मोबाइल ऐप, वेब पोर्टल आदि द्वारा प्रशिक्षण और सक्रिय भागीदारी के माध्यम से की जा रही है। तो ये भी याद रखिएगा। अगली खबर की तरफ चलते हैं। ये 17 अप्रैल 2022 की घटना है। तीन दिवसीय राष्ट्रीय वन वनमाली कथा पुरस्कार समारोह भोपाल स्थित रविंद्र भवन में संपन्न हुआ है। कहाँ? रविंद्र भवन में, मध्य प्रदेश की राजधानी है ना भोपाल, वही। और इस साहित्य पुरस्कार की स्थापना वनमाली सर्जन पीठ और रविन्द्रनाथ ठाकुर विश्वविद्यालय द्वारा हिंदी लेखक जगन्नाथ प्रसाद चौबे वनमाली की स्मृति में किया गया है, की गई। और याद रहे, इन पुरस्कारों की घोषणा 14 अप्रैल 2022 को हुई थी और जिसके तहत वनवाली वनवाली बनवाली माली तथा सी सम्मान प्रोफेसर धनंजय वर्मा को वनमाली राष्ट्रीय कथा सम्मान गीतांजलि गीतांजलि श्री को दिया गया है। और इन दोनों पुरस्कारों में प्रत्येक को एक एक लाख रुपए की नगद राशि, शॉल और एक प्रशस्ति पत्र दिया गया है। ये दोनों नाम आपको याद रखना है। और इसके अतिरिक्त बनमाली कथा मध्य प्रदेश सम्मान भोपाल के प्रसिद्ध लेखक हरि भटनागर को और वनमाली युवा कथा सम्मान बेंगलोर के युवा लेखक चंदन पांडे को और बनमाली कथा आलोचना सम्मान दिल्ली के वैभव सिंह को और बनमाली साहित्य पत्रिका सम्मान दिल्ली से प्रकाशित मासिक पत्रिका कथादेश को दिया गया है। और इस इस वर्ष शामिल दो नई श्रेणियों में पहला आप देखिए बनमाली प्रवासी भारतीय कथा सम्मान लंदन की दिव्या माथुर को और दूसरा बनमाली बनमाली विज्ञान कथा सम्मान दिल्ली के विज्ञान लेखक देवेंद्र मेवाड़ी को दिया गया है। इन पुरस्कारों में आप देखें इक्यावन हजार रुपए का नकद पुरस्कार, शॉल और एक प्रशस्ति पत्र दिया जाता है। प्रशस्ति पत्र तो एक तरह से आप देखें सूचक रहता है। ये आप देखेंगे सत्रह अप्रैल 2022 की घटना है। केंद्रीय विमानन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया, ये ज्योतिरादित्य सिंधिया वही हैं जो कमलनाथ को आप देखते हैं कांग्रेस को सरकार से हाथ धोना पड़ा था गद्दी से, याद होगा आप लोगों को, आप लोग ये थोड़ी भूलेंगे। तो भो इन्होंने राजा भोज एयरपोर्ट भोपाल में महिला स्व सहायता समूह को प्रमोट करने के उद्देश्य से एयरपोर्ट पर आवंटित आउटलेट का शुभारंभ किया है। और इस महिला स्व सहायता समूह आउटलेट का शुभारंभ भारत सरकार के अवसर कार्यक्रम के तहत किया गया है। और याद रहे सभी एयरपोर्ट पर स्थानीय उत्पादों की बिक्री के लिए उपलब्ध कराने और स्थानीय लोगों को रोजगार के नए अवसर उपलब्ध कराने के लिए यह योजना शुरू की गई है। और इसका उद्देश्य महिलाओं महिलाओं एवं शिल्पकारों की प्रतिभा को प्रोत्साहित करने के साथ ही उन्हें उपयुक्त अवसर प्रदान करना है। इस योजना के तहत भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण संचालित हवाई अड्डों में 100 से 200 वर्ग फीट में के निर्धारित क्षेत्र में स्वयं सहायता समूहों को एक एक कर 15 दिनों की अवधि के लिए स्थान का आवंटन किया जा रहा है। अच्छी पहल है। अगली खबर है आपकी 18 अप्रैल 2022 को गुजरात के सूरत में केंद्रीय आवास एवं शहरी कार्य मंत्रालय द्वारा आयोजित India smart cities award contest में इंदौर ने विभिन्न कैटेगरी में छह अवार्ड जीते हैं। और इंदौर वैसे भी आप देखते हैं स्वच्छता के मामले में नंबर वन पर बना हुआ है। केंद्रीय आवास एवं शहरी कार्य मंत्री हरदीप सिंह पुरी ने India smart cities award concept 2022 में विभिन्न थीम में उल्लेखनीय कार्य करने वाली स्मार्ट सिटी सिटीज को अवार्ड वितरित किए हैं। और इस कॉन्टेस्ट में मध्य प्रदेश ने स्टेट अवार्ड में दूसरा स्थान हासिल किया है। इसके अलावा भोपाल, ग्वालियर, जबलपुर और सागर ने भी अवार्ड जीते हैं। India smart cities award contest 2020 की सभी प्रतियोगिताओं में ओवरऑल विनर के रूप में इंदौर के साथ सूरत को चुना गया है, जबकि जबलपुर को तीसरा स्थान मिला है। कल्चर थीम में इंदौर और चंडीगढ़ को संयुक्त रूप से विजेता घोषित किया गया है। इसी थीम पर डिजिटल म्यूजियम बनवाने पर ग्वालियर को तीसरा स्थान और इंदौर को हेरिटेज के बेहतर संरक्षण पर यह अवार्ड दिया गया है। और साथ ही आप देखेंगे इंदौर को स्वच्छता थीम पर म्यूनिसिपल वेस्ट मैनेजमेंट सिस्टम के लिए तिरुपति के साथ संयुक्त रूप से विजेता घोषित किया गया है। इंदौर को इकोनॉमी थीम पर कार्बन क्रेडिट फाइनेंसिंग मैकेनिज्म के लिए बेल्ट बिल्ट एनवायरनमेंट थीम पर छप्पन दुकान के लिए इनोवेशन अवार्ड में कार्बन क्रेडिट फाइनेंसिंग मैकेनिज्म तथा सिटी अवार्ड में इंदौर और सूरत को संयुक्त रूप से ओवरऑल विनर का अवार्ड दिया गया है। अर्बन एनवायरनमेंट थीम में संयुक्त रूप से भोपाल और चेन्नई विजेता घोषित हुए हैं। भोपाल को क्लीन एनर्जी में उल्लेखनीय कार्य करने वाला यह अवार्ड मिला है। सिटी अवार्ड में राउंड एक में जबलपुर को तीसरा और राउंड तीन में सागर को दूसरा स्थान मिला है। तो ये भी याद रखिएगा अवार्ड में भी।
अगली खबर तक चलते हैं। ये 19 अप्रैल 2022 को मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने महिला एवं बाल विकास मंत्रालय की बैठक में वरिष्ठ अधिकारियों को राज्य स्तरीय लाडली लक्ष्मी उत्सव के लिए सभी आवश्यक तैयारियां पूरी करने के निर्देश दिए हैं। और लाडली लक्ष्मी उत्सव का आयोजन 2 मई को राजधानी भोपाल में किया जाएगा। इसमें लाडली लक्ष्मी योजना की हितग्राही बालिकाओं को आमंत्रित किया गया है, किया जाएगा। इस कार्यक्रम में बालिकाओं को ड्राइविंग लाइसेंस देने और मां तुझे सलाम प्रमाण, मां तुझे प्रमाण योजना चयनित बालिकाओं को देश की सीमाओं की भ्रमण यात्रा के लिए रवाना किया जाएगा। और इसके अतिरिक्त प्रदेश भर में 3 से 11 मई की अवधि में पंचायत स्तर पर भी उत्सव आयोजित होगा। और इसमें विभिन्न जिलों में स्थानीय स्तर पर विभिन्न गतिविधियों जैसे बालिकाओं के स्वास्थ्य परीक्षण, फॉलिक एसिड टैबलेट्स वितरण, रंगोली एवं अन्य स्पर्धाओं के साथ खेलकूद आदि से लाडली लक्ष्मियों को जोड़ा जाएगा। और याद रहे कि प्रदेश में लाडली लक्ष्मी योजना का आरंभ 1 अप्रैल 2007 से बालिकाओं के सशक्तिकरण हेतु किया गया था, 1 अप्रैल 2007। और इस योजना के तहत निर्धारित लक्ष्यों जैसे लिंगानुपात में सुधार, बालिकाओं के जन्म के प्रति सकारात्मक दृष्टिकोण के विकास, बालिकाओं के शैक्षणिक स्तर के उन्नयन और स्वास्थ्य में सुधार आदि की प्राप्ति में यह अत्यधिक उपयोगी सिद्ध हुई है। तो ये भी याद रखना चाहिए आपको। अगली खबर तरफ चलते हैं। 20 अप्रैल 2022 की है। इस दिन चिकित्सा शिक्षा विभाग द्वारा नवाचार की श्रृंखला में स्वास्थ्य सुविधाओं के विस्तार के लिए शुरू किए गए मेडिकल नॉलेज शेयरिंग मिशन के अंतर्गत चिकित्सा शिक्षा मंत्री विश्वास कैलाश सारंग ने मुंबई के टाटा मेमोरियल अस्पताल के संचालन के साथ संचालक के साथ वर्चुअल बैठक की है। और इस बैठक में आप देखेंगे मध्य प्रदेश को नेशनल नेशनल कैंसर ग्रिड से जोड़ने और मेडिकल नॉलेज शेयरिंग मिशन में टाटा मेमोरियल अस्पताल के साथ एमओयू करने पर निर्णय लिया है। और इससे प्रदेश के कैंसर रोगियों को बेहतर उपचार के साथ ही कैंसर शोध को प्रोत्साहन और प्रदेश के चिकित्सकों को उच्च स्तरीय प्रशिक्षण मिलेगा। और याद रहे नेशनल कैंसर ग्रिड के तहत देश में दो सौ छियासठ सेंटर संचालित किए जा रहे हैं, जहां कैंसर के उपचार और शोध को लेकर कार्य किया जा रहा है। इसके अतिरिक्त आप देखें ग्रिड द्वारा एक डिजिटल पोर्टल भी प्रारंभ किया गया है, जिसमें मरीज अपनी मेडिकल रिपोर्ट और अन्य जानकारी अपलोड कर एक्सपर्ट डॉक्टर से परामर्श कर सकते हैं। तो ये भी आपको देखने को मिलेगा, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगली खबर है आपकी 21 अप्रैल 2022 को सिविल सेवा दिवस पर प्रधानमंत्री मोदी साहब ने दतिया जिला को जिला प्रशासन को पोषण अभियान में जन भागीदारी को बढ़ावा देने और लोक प्रशासन में उत्कृष्टता के लिए प्रधानमंत्री पुरस्कार से सम्मानित किया है। किसे? दतिया जिला प्रशासन को। और याद रखिए 21 अप्रैल को सिविल सेवा दिवस मनाया जाता है। विज्ञान भवन नई दिल्ली में आयोजित कार्यक्रम में दतिया जिले के कलेक्टर संजय कुमार ने यह पुरस्कार ग्रहण किया है और इसके साथ ही मध्य प्रदेश कैडर के तीन अन्य अधिकारियों को भी पीएम उत्कृष्टता पुरस्कार से नवाजा गया है। दतिया जिले में जन भागीदारी के माध्यम से पोषण अभियान में मेरा बच्चा अभियान की शुरुआत की गई है। अभियान में कुपोषित मां और बच्चों की पहचान कर उन्हें कुपोषण से सुपोषण कार्यक्रम में शामिल किया गया है। और इस कार्यक्रम का उद्देश्य बच्चों में कम वजन, ठिंगनापन, शारीरिक अपक्षय को दूर करना और महिलाओं में खून की कमी का उपचार करना है। और इसके साथ ही जिलों में पोषण मटका थीम में कुपोषित कुपोषित बच्चों के परिवारों को खाद्यान्न सहयोग देने के लिए भी समुदाय को प्रेरित करना है। इंदौर के जिले के कलेक्टर मनीष सिंह ने को स्वच्छ इंदौर अभियान के लिए नागरिक सरकारी नागरिक सरकारी इंटरफेस के लिए पीएम उत्कृष्टता पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया है। और मध्य प्रदेश के एमएसएमई के संचालक विशेष गढ़पाले को दिन प्रतिदिन की गतिविधियों के लिए सरकार और नागरिकों के बीच अलग अलग इंटरफेस के लिए एक सॉफ्टवेयर विकसित करने हेतु पीएम उत्कृष्टता पुरस्कार 2019 से सम्मानित किया गया है। और इसी क्रम में मध्य प्रदेश के ias अधिकारी अजय तिर्की, जो वर्तमान में केंद्रीय भू संसाधन विभाग में सचिव पद पर काम कर रहे हैं, को संपत्ति दस्तावेज एवं कार्यों आदि के पंजीकरण के लिए one nation one software application विकसित करने के नवाचार के लिए पीएम उत्कृष्टता पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है। ठीक है, तो ये पुरस्कार भी याद रखिएगा। अगली खबर आप देखिए 21 अप्रैल की है। 21 अप्रैल 2022 को मध्य प्रदेश के पशुपालन एवं डेयरी मंत्री प्रेम सिंह पटेल ने बताया कि केंद्र शासन द्वारा प्रदेश में चार करोड़ छह लाख पशुधन की मांग से 406 चलित पशु चिकित्सा इकाई स्वीकृत की गई है। और केंद्रीय पशु चिकित्सालयों एवं औषधालयों की स्थापना एवं सुदृढ़ीकरण योजना में वर्ष 2021-22 में भारत सरकार द्वारा चलित पशु चिकित्सा इकाई का नवीन घटक शामिल किया गया है। और योजना में आप देखिए प्रति एक लाख पशुधन पर एक चलित पशु चिकित्सा इकाई संचालित की जाएगी और चलित पशु चिकित्सा इकाई का वाहन पूर्णतः आधुनिक उपकरणों और स्टाफ से सुसज्जित रहेगा। वाहन में एक पशु चिकित्सक, एक पैरावेट, एक वाहन चालक सह सहायक रहेगा। और इसके अलावा वाहन में पशु चिकित्सा, लघु शल्य चिकित्सा, कृत्रिम गर्भाधान, रोग अन्वेषण से संबंधित आवश्यक उपकरण स्थापित रहेंगे और प्रचार प्रसार के लिए प्रोजेक्टर, स्पीकर आदि भी इस वाहन पर लगाए जाएंगे। और वाहन में उपलब्ध आवश्यक मानव संसाधन, औषधि, वाहन के लिए पीओएल एवं रखरखाव आदि के लिए प्रतिवर्ष अठारह लाख बहत्तर हजार रुपये प्रति चलित पशु चिकित्सा इकाई का प्रावधान किया गया है। और इसमें आप देखें साठ प्रतिशत केंद्रास और केंद्र का और आप देखें चालीस प्रतिशत राज्य का अंश रहेगा। वाहन वाहन की साज सज्जा, पशु चिकित्सा के लिए आवश्यक उपकरण, प्रचार प्रसार उपकरण और फैब्रिकेशन के लिए भी सोलह लाख रुपए का प्रावधान किया गया है। यह राशि सौ परसेंट प्रतिशत केंद्र की रहेगी।
और चलित पशु चिकित्सा इकाई के लिए कॉल सेंटर की भी स्थापना की जाएगी। कॉल सेंटर में कॉल ऑपरेटर और पशु चिकित्सक की नियुक्ति की जाएगी। सेंटर के लिए भी साठ प्रतिशत केंद्र का और चालीस प्रतिशत राज्य का हिस्सा रहेगा इसमें प्रावधान। तो ये भी अच्छी पहल है, ये भी याद रखिएगा। अगली खबर है आपकी बीस बाईस अप्रैल 2022 को हमारे केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने भोपाल में अड़तालीसवीं अखिल भारतीय पुलिस विज्ञान कांग्रेस का उद्घाटन सत्र को संबोधित किया है। कहाँ हुई है? भोपाल में हुई है अड़तालीसवीं। केंद्रीय गृह मंत्री ने अखिल भारतीय पुलिस विज्ञान कांग्रेस का देश की पुलिस व्यवस्था में दो नजरिए से महत्वपूर्ण योगदान है। पहला, समान, समान चुनौतियों से निपटने के लिए देश भर की पुलिस के बीच तालमेल और दूसरा, अपराधियों को अपराधियों से दो कदम आगे रहने के लिए तकनीक का इस्तेमाल करना। पुलिस विज्ञान कांग्रेस एक सामान्य रणनीति और तालमेल पर चर्चा करने और काम करने के लिए आदर्श मंच है, जिसकी बैठकें बीपीआर एंड डी के तत्वाधान में आयोजित की जाती है। और गृह मंत्री साहब ने पुलिस विभागों में दस वर्षीय पुलिस रणनीति और वार्षिक समीक्षा की प्रथा को संस्था संस्थागत बनाया जाना चाहिए, क्योंकि अब ऐसे अपराध हो रहे हैं जिनके विरुद्ध पुलिस के आधुनिकीकरण, प्रशिक्षण, राज्यों में पुलिस के बीच समन्वय, राज्य के बाहर पुलिस के बीच समन्वय और प्रौद्योगिकी को आत्मसात किए बिना लड़ना संभव नहीं है इसमें। तो ये भी आपको देखने को मिलेगा। अगली खबर की तरफ चलते हैं। तेईस अप्रैल 2022 को प्रयागराज स्थित Motilal Nehru national institute of technology में आयोजित उन्नीसवीं C S I S I G award समारोह में MP टेंडर्स टेंडर्स पोर्टल ने परियोजना श्रेणी में वर्ष 2021 के लिए प्रशंसा का राष्ट्रीय स्तर का प्रतिष्ठित C S I S I G e governance award प्राप्त किया है। और उन्नीसवां C S I S I G e governance award 2021 निविदाओं के लिए प्रशंसा का पुरस्कार रूप में मध्य प्रदेश सरकार e procurement system M P S E D C हेतु मील का पत्थर है। ऑनलाइन ई निविदा प्रणाली के लिए नोडल एजेंसी के रूप में M P S E D C की भागीदारी के साथ वर्ष 2006 में कार्य शुरू किया गया था। यह उपलब्धि मध्य प्रदेश राज्य इलेक्ट्रॉनिक्स विभाग निगम के दूरदर्शी परियोजना साबित हुई है। M P S E D C ने न्यूनतम मानवीय भागीदारी के साथ पूल फुल प्रूफ कार्यक्रम के लिए स्थिर समाधान बनाया और संस्था में पारदर्शिता, आधुनिक तकनीक, मजबूत बुनियादी ढांचा और मजबूत टीम से इस सफलता को प्राप्त किया है। और संस्था का लक्ष्य अपने भागीदारों को मूल्य आधारित सेवाएं देने, अच्छे परियोजना प्रबंधन विचारों को अपनाने, लगातार प्रशिक्षण, एक डाटा विश्लेषण डैशबोर्ड सुविधा और फर्म को अपने लक्ष्यों तक पहुंचने में मदद के लिए अपने सभी हितधारकों पर ध्यान केंद्रित करना है।
और संस्था ने अपनी परियोजना को आसान बनाने के लिए नवीनतम तकनीकी विकास को लागू किया है और साथ ही डाटा एनालिसिस को एक उपकरण के रूप में उपयोग करते हुए विषमताओं का लाभ उठाकर और समस्याओं के मूल कारण का पता लगाने में मदद करके सुधार भी किया है। और याद रहे C S I S I G e governance award प्रतिष्ठित राष्ट्रीय स्तर का पुरस्कार है, जो कंप्यूटर सोसाइटी ऑफ इंडिया द्वारा सर्वश्रेष्ठ ई गवर्नेंस में किया गए नवाचारों को स्वीकार करने के लिए दिया जाता है। तो इस तरह के जितने भी पुरस्कार रहते हैं उनके बारे में एक सामान्य जानकारी जरूर रखा करिएगा, क्वेश्चन पूछ लेता है। हाल ही में पर्यटन मंत्रालय द्वारा वर्ल्ड हेरिटेज साइट और विश्व की सबसे पुरानी रॉक पेंटिंग में से एक भीमबेटका रॉक पेंटिंग और आश्रय पर वेबिनार आयोजित किया गया है। और इस वेबिनार में देश और प्रदेश के गाइड, पुरातत्वविद, इतिहास प्रेमियों ने हिस्सा लिया है। और वेबिनार में सेंट्रल इंडिया की रीजनल गाइड भोपाल के अजय सिंह चौहान ने बताया कि भीमबेटका रॉक पेंटर पेंटिंग में चार कलर लाल, सफेद, हरा, पीले का उपयोग किया गया है और ये सभी कलर पत्तियां, पत्थर, हेमेटाइट आदि प्राकृतिक स्रोतों से बनाए गए हैं। भीमबेटका में नृत्य, संगीत, बॉडी आर्ट, आखेट पशुओं की को चित्रित किया गया है और इस प्रकार की पेंटिंग को पेक्टोग्राफ कहा जाता है। और भीमबेटका रॉक पेंटिंग और आश्रय में मानव जीवन की यात्रा चित्रित की गई है और जिसमें जीवन की दिन प्रतिदिन की गतिविधियों, पशु आखेट, जंगल में उपयोगी चीजें एकत्रित करना आदि दिखाया गया है। और याद रहे भीमबेटका रॉक पेंटिंग और आश्रय भारत में यूनेस्को की विश्व धरोहर रॉक साइट भी है। भीमबेटका यह प्रागैतिहासिक रॉक पेंटिंग और रॉक शेल्टर के लिए बहुत लोकप्रिय है। और आर्कोलॉजी सर्वे ऑफ इंडिया की कार्बन डेटिंग प्रक्रिया के अनुसार भीमबेटका की रॉक पेंटिंग 30 से आप देखेंगे पैंतीस हजार वर्ष पुरानी है। और प्रसिद्ध पुरातत्वविद विष्णु श्रीधर वाकनकर ने उन्नीस सौ सड़सठ, उन्नीस सौ सत्तावन अंठावन में, कब? उन्नीस सौ सत्तावन अंठावन में नागपुर की यात्रा के दौरान विंध्य पर्वत श्रेणी में भीमबेटका की खोज की थी। कब? उन्नीस सौ सत्तावन अंठावन में। किसने? श्री विष्णु श्रीधर वाकणकर ने। और हाल ही में जियो जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की टीम ने भीमबेटका से एक फॉसिल की खोज की है जो करीब ढाई करोड़ वर्ष पुराना है। और इस प्रकार के फॉसिल यूक्रेन, रूस और चीन में भी मिले हैं। अगली खबर की तरफ चलते हो। ये तेईस अप्रैल 2022 की है। मध्य प्रदेश के खेल एवं युवा कल्याण मंत्री यशोधरा राजे सिंधिया ने बताया कि कोविड काल के बाद मां तुझे प्रणाम योजना को पुनः शुरू किया जा रहा है और इस वर्ष योजना में पहली बार प्रदेश की लाडली लक्ष्मी लक्ष्मियां देश की सीमा की यात्रा करेंगे। और आप देखें सशक्त और भारत और आत्मनिर्भर मध्य प्रदेश के सपने को साकार करने के लिए युवाओं ने देश की सीमाओं की सुरक्षा के प्रति जागृति लाने, राष्ट्र के प्रति समर्पण और युवाओं को सेना और असैनिक बलों के प्रति आकर्षित करने के उद्देश्य से मां तुझे प्रणाम योजना की शुरुआत की गई है।
और मंत्री ने बताया कि 2 से 11 मई तक चलने वाली लाडली लक्ष्मी उत्सव में 2 मई को मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान 200 लाडली लक्ष्मियों को हरी झंडी दिखाकर बाघा बॉर्डर की यात्रा के लिए रवाना करेंगे पाकिस्तान। इस यात्रा से किशोरियों में न सिर्फ देशभक्ति की भावना जागृत होगी बल्कि वे भविष्य में देश की सेवा कर स्वयं को आत्मनिर्भर बनाने में सफल भी होंगे। खेल एवं युवा कल्याण विभाग की मां तुझे प्रणाम योजना में जिला कलेक्टर की अध्यक्षता में गठित चयन समिति द्वारा लॉटरी के माध्यम से चयन की कर युवाओं को विभिन्न समूहों में देश की अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर भ्रमण के लिए ले जाया जाएगा और सीमावर्ती भूमि में शहीदों को युवाओं द्वारा अपने निवास क्षेत्र में ले जाया जाए गए जल को श्रद्धांजलि अर्पित की जाती है। युवाओं द्वारा अंतर्राष्ट्रीय सीमावर्ती क्षेत्र के रहवासियों की मदद से पशुपालन, कृषि व्यवसाय, उद्योग धंधे, सिंचाई सुविधाएं, भौगोलिक विशेषताएं, सांस्कृतिक रीति रिवाज, मान्यताएं, त्योहार आदि का भी अध्ययन किया जाता है। और वर्ष 2013 में प्रारंभ मां तुझे प्रणाम योजना में अब तक प्रदेश के बारह हजार छह सौ बहत्तर युवाओं को लेह, लद्दाख, कारगिल, द्रास, आरएसपुरा, बाघा, हुसैनीवाला, तनोत माता का मंदिर, लोंगोवाल, कोची, बीकानेर, बाड़मेर, नाथुला दर्रा, पेट्रापोल, तुर्रा, जयगांव, अंडमान निकोबार, कन्याकुमारी की यात्रा कराई गई है। ये 2013 से शुरू हुई थी। खेल एवं युवा कल्याण विभाग में की इस योजना में चयनित युवाओं को गृह निवास का यात्रा किराया और दैनिक भत्ता, आवास, भोजन, स्थानीय यातायात व्यवस्था, रेल आरक्षण व्यवस्था, ट्रैक सूट, टी शर्ट और किक बैग, बैग उपलब्ध कराए जाते हैं इसमें। तो ये भी आपको मालूम होना चाहिए। अगली खबर आप देखेंगे 25 अप्रैल 2022 की है। मध्य प्रदेश के राज्यपाल मंगूभाई पटेल ने Kushabhau Thackeray international convention centre में मध्य प्रदेश प्रेस क्लब द्वारा आयोजित मध्य प्रदेश रतन अलंकरण समारोह में विभिन्न विभूतियों को सम्मानित किया है। और राज्यपाल ने इस अलंकरण समारोह में मध्य प्रदेश नवरत्न सम्मान से देश के प्रसिद्ध पत्रकार पद्मश्री आलोक मेहता, परम विशिष्ट सेवा मेडल सेवानिवृत्त एयर मार्शल प्रदीप पद्माकर वापट बापट, पटकथा लेखक एवं फिल्म निर्माता Rumi Jaffery, national school of drama के प्राध्यापक लोकेंद्र त्रिवेदी और भारत सरकार द्वारा औद्योगिक जगत में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित संजीव सरन, लघु एवं वित्त चित्र निर्माता निर्देशक देवेंद्र खंडेलवाल और वरिष्ठ समाज सेवी निर्मल दास नारंग, नृत्यांगना कोरियोग्राफर डॉक्टर टीना देवले तांबे और कवि एवं संपादक डॉक्टर सुधीर सक्सेना को सम्मानित किया गया है इसमें। और राज्यपाल ने डॉक्टर लक्ष्मी शर्मा साहित्य एवं कला, डॉक्टर ए के द्विवेदी होम्योपैथिक चिकित्सा, डॉक्टर वैभव चतुर्वेदी मानसिक चिकित्सा, डॉक्टर ममता सिंह, सुरेश सिंह भदौरिया, डॉक्टर दीप्ति सिंह हाड़ा चिकित्सा एवं चिकित्सा शिक्षा और डॉक्टर डेविस जैन शिक्षा उद्योग एवं कृषि, हरनीत कौर राणा शिक्षा, अवधेश दवे उच्च शिक्षा, राजकुमार साबू उद्योग एवं व्यापार, इंजीनियरिंग अमित ओझा गणित शिक्षा एवं समाज सेवी मनोज नंद किशोर पंचाल को प्रतिभा सम्मान से अलंकृत किया गया है।
और याद रहे, मध्य प्रदेश प्रेस क्लब की स्थापना 18 अप्रैल उन्नीस सौ बानवे को की गई थी और इसके संस्थापक अध्यक्ष स्वर्गीय एल एन वर्मा थे। वर्तमान में इसके अध्यक्ष डॉक्टर नवीन आनंद जोशी हैं और महासचिव भाई नितिन वर्मा और उपाध्यक्ष महेंद्र शर्मा हैं। मध्य प्रदेश प्रेस क्लब संस्था सामाजिक सरोकारों से जुड़े कार्यक्रम के अलावा विभिन्न वर्कशॉप और सेमिनार का आयोजन करती है। यह आयोजन भी इसी श्रृंखला की एक कड़ी है, ये भी आपको देखने को मिलेगा। अगली खबर है आपकी 25 अप्रैल 2022 को आजादी के अमृत महोत्सव में नई दिल्ली के विज्ञान भवन में नीति आयोग द्वारा नवोन्मेष से कृषि पर आयोजित राष्ट्रीय कार्यशाला में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान मंत्रा चौहान ने मंत्रालय से वर्चुअली शामिल हुए हैं। और प्रथम सत्र नीति आयोग के उपाध्यक्ष डॉक्टर रवि कुमार की अध्यक्षता में हुआ है। राज्यों में प्राकृतिक खेती पर हुए प्रथम तकनीकी सत्र में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के साथ उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री वाई एस जगनमोहन रेड्डी ने वर्चुअली अपने विचार रखे। नीति आयोग आप देखते हैं योजना आयोग को प्रतिस्थापित करके आया था 2015 में। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि प्रदेश में प्राकृतिक खेती को प्रोत्साहन करने के लिए देने के लिए प्राकृतिक कृषि बोर्ड का गठन किया गया है और प्राकृतिक खेती अपनाने के लिए ग्राम स्तर पर तक वातावरण बनाने और इसमें किसानों की सहायता करने के लिए राज्य सरकार कई कदम उठा रही है। और मध्य प्रदेश में बावन जिले हैं। प्रारंभिक रूप से प्रत्येक जिले के सौ गांवों में प्राकृतिक खेती को प्रोत्साहित करने के लिए विशेष गतिविधियां संचालित की जाएंगी। और वर्तमान खरीफ की फसल में से प्रदेश के बावन सौ गाँवों में प्राकृतिक खेती की गतिविधियां आरंभ है। और वातावरण निर्माण के लिए प्रदेश में मई माह में गुजरात के राज्यपाल आचार्य देवव्रत के मार्गदर्शन में कृषि से जुड़े विभागों के अधिकारियों के लिए राज्य स्तरीय कार्यशालाओं का आयोजन किया जाएगा। और अब तक प्रदेश के एक लाख पैंसठ हजार किसानों ने प्राकृतिक खेती में रुचि दिखाई है। और क्या दिखाई है? रुचि दिखाई। मुख्यमंत्री ने कहा है कि जिस प्रकार हरित क्रांति के लिए किसानों को रासायनिक खाद पर सब्सिडी और अन्य सहायता उपलब्ध कराई गई, उसी प्रकार प्राकृतिक खेती अपनाने के लिए किसानों को प्रोत्साहन देना और सहयोग करना आवश्यक है। प्राकृतिक खेती के लिए देसी गाय आवश्यक है और देसी गाय से ही प्राकृतिक खेती के लिए आवश्यक जीवामृत और धन जीवामृत बनाए जा सकते हैं। और प्राकृतिक खेती अपनाने वाले किसानों को देसी गाय रखने के लिए नौ सौ रुपये प्रति माह अर्थात दस हजार आठ सौ रुपये प्रति वर्ष उपलब्ध कराए जाएंगे। और साथ ही प्राकृतिक खेती कृषि किट लेने के लिए किसानों को पचहत्तर प्रतिशत राशि सरकार की ओर से उपलब्ध कराई जाएगी। और प्राकृतिक खेती के मार्गदर्शन के लिए प्रत्येक विकासखंड में पांच पूर्णकालिक कार्यकर्ताओं की सेवाएं उपलब्ध कराई जाएंगी। प्रत्येक गांव में किसान मित्र और किसान दीदी की व्यवस्था भी होगी, जो प्राकृतिक खेती के मास्टर ट्रेनर के रूप में कार्य करेंगे। कार्यकर्ताओं और मास्टर ट्रेनर को मानदेय भी दिया जाएगा। याद रहे, मध्य प्रदेश प्राकृतिक खेती की दृष्टि से उपयुक्त है, जहां यहाँ जनजातीय बहुल सत्रह लाख हेक्टेयर क्षेत्र में परंपरागत रूप से रासायनिक खाद का उपयोग नहीं होता है। ये भी आपको देखने को मिलेगा।
अगली खबर आप देखेंगे 25 अप्रैल 2022 की है। इस दिन मध्य प्रदेश के लोक स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री डॉक्टर प्रभुराम चौधरी ने बताया कि राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण के 2021-22 के प्रतिवेदन में मध्य प्रदेश ने शिकायत निवारण में छियासी अंक स्कोर प्राप्त कर आयुष्मान भारत योजना में शिकायतों के निवारण को लेकर देश में प्रथम स्थान प्राप्त किया है। और डॉक्टर प्रभुराम चौधरी ने कहा कि राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण ने 2021-22 के प्रगति प्रतिवेदन में शिकायत निवारण प्रणाली के तहत प्रदेश में सड़सठ चिकित्सालयों के विरुद्ध विरुद्ध प्राप्त शिकायतों में अर्थदंड अधिरोपित कर एक करोड़ संतावन लाख रुपए की वसूली की है। और इस योजना में 140 हितग्राहियों से प्राप्त शिकायतों के आधार पर उनसठ लाख दो हजार रुपये बैंक खातों के माध्यम से वापस करा कर निःशुल्क उपचार के उद्देश्य को पूर्ण किया जाएगा। और आयुष्मान भारत योजना में प्रदेश के पात्र हितग्राहियों को पिछले तीन वर्षों से अधिक समय से गुणवत्तापूर्ण स्वास्थ्य सेवाएं उपलब्ध हो रही हैं। योजना में पात्र हितग्राहियों को एक हजार शासकीय और निजी चिकित्सालयों से पाँच लाख रुपए तक का उपचार प्रति परिवार प्रतिवर्ष उपलब्ध कराया जा रहा है। ये भी आपको देखने को मिलेगा। अगली खबर आप देखेंगे 25 अप्रैल 2022 को केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर मनसुख मांडविया ने मलेरिया दिवस पर दिल्ली में आयोजित कार्यक्रम में मध्य प्रदेश को मलेरिया नियंत्रण में उल्लेखनीय कार्य के लिए सर्टिफिकेट ऑफ एप्रिसिएशन से सम्मानित किया है। और मध्य प्रदेश के लोक स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री डॉक्टर प्रभुराम चौधरी ने कहा है कि प्रदेश में वर्ष 2015 की स्थिति में 25 जिलों में प्रति हजार आबादी पर एक से अधिक मलेरिया के प्रकरण पाए जाते थे, जो वर्ष 2021 में घटकर जीरो दशमलव पॉइंट दशमलव जीरो तीन प्रतिशत प्रति हजार हो गई है। मध्य प्रदेश में अब एक भी ऐसा जिला नहीं जिसमें प्रति हजार आबादी पर एक से अधिक मलेरिया का प्रकरण हो। स्वास्थ्य विभाग द्वारा किए गए कार्यों से प्रदेश को वर्ष 2015 में कैटेगरी तीन के राज्यों से निकालकर कैटेगरी एक के राज्यों में स्थान मिला है। 25 अप्रैल को मलेरिया दिवस भी मनाया जाता है, ये भी आपको याद रखना है। अगली खबर है आपकी 26 अप्रैल 2022 को मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की अध्यक्षता में हुई मंत्रिपरिषद की बैठक में मध्य प्रदेश प्राकृतिक कृषि विकास बोर्ड के गठन सहित कई महत्वपूर्ण निर्णय लिए गए हैं। और जब मंत्रिपरिषद की बैठक होगी तो कुछ तो निर्णय लिए जाएंगे। तो मंत्रिपरिषद द्वारा राज्य में प्राकृतिक कृषि के विस्तार को बढ़ाने के लिए और सतत मार्गदर्शन के से किसानों को प्रोत्साहन और सहयोग प्रदान करने के उद्देश्य से एक स्वतंत्र संगठन के रूप में मध्य प्रदेश प्राकृतिक कृषि विकास बोर्ड का गठन किए जाने का निर्णय लिया है। और बोर्ड में निगरानी एवं समीक्षा के लिए राज्य स्तर पर मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में शीर्ष निकाय और मुख्य सचिव की अध्यक्षता में टास्क फोर्स का गठन किया जाएगा। बोर्ड के राज्य परियोजना संचालक, अपर मुख्य सचिव किसान कल्याण तथा कृषि विकास विभाग और कार्यकारी संचालक संचालक कृषि होंगे और बोर्ड का मुख्यालय भोपाल में देखने को मिलेगा। और जिला स्तर पर कलेक्टर की अध्यक्षता में आत्मा आत्मा गवर्निंग बोर्ड के निर्देशन में जिला परियोजना संचालक आत्मा द्वारा योजना क्रियान्वित की जाएगी।
और मंत्रिपरिषद ने प्रदेश में गेहूँ एवं धान के रकबे और उत्पादन में अत्यधिक वृद्धि होने, समर्थन मूल्य पर उपार्जन के खर्च में वृद्धि और इन फसलों के कारण प्रदेश में पर्यावरण असंतुलन की स्थिति निर्मित होने के मद्देनजर मध्य प्रदेश फसल विविधीकरण हेतु प्रोत्साहन योजना लागू करने का निर्णय लिया है। और योजना के प्रस्ताव अनुसार आवेदन आवेदक कंपनी संस्था से प्राप्त प्रस्तावों को संचालक किसान कल्याण तथा कृषि विकास द्वारा परीक्षण कर मुख्य सचिव की अध्यक्षता में राज्य स्तरीय परियोजना परीक्षण समिति की अनुशंसा के बाद निवेश संवर्धन पर मंत्रिपरिषद समिति द्वारा स्वीकृति प्रदान की जाएगी। और योजना में आप देखें स्वीकृत प्रस्ताव का क्रियान्वयन, मॉनिटरिंग, संचालन संचालक किसान कल्याण तथा कृषि विकास द्वारा किया जाएगा। और योजना में गेहूँ और धान के स्थान पर बोई जाने वाली गैर एम एमएसपी फसलों को कवर किया जाएगा और इससे प्रदेश में रासायनिक उर्वरकों उर्वरकों पर निर्भरता कम होगी और पर्यावरण संरक्षण, जैव विविधता और टिकाऊ खेती संभव होगी और साथ ही समर्थन मूल्य पर उपार्जन में कमी और दलहन तिलहन के आयात पर निर्भरता भी कम होगी। मंत्रिपरिषद ने घुमंतु और घुमंतु जनजाति विभाग का नाम बदलकर विमुक्त घुमंतु और घुमंतु कल्याण विभाग करके करने हेतु मध्य प्रदेश कार्य आवंटन नियम में संशोधन किए जाने का निर्णय लिया है। इसके अलावा मंत्रिपरिषद ने दतिया जिले में मोटर ट्रांसपोर्ट स्कूल की स्थापना किए जाने और नवीन पदों पर के सृजन की मंजूरी भी दी है। अगली खबर आप देखेंगे, 26 अप्रैल 2022 को कैबिनेट द्वारा मध्य प्रदेश नगर पालिका विधि संशोधन अध्यादेश 2022 के प्रारूप को मंजूरी दी है। और इस अध्यादेश के तहत मध्य प्रदेश के नगरीय क्षेत्रों में सड़क या सार्वजनिक स्थान पर जानबूझकर या उपेक्षापूर्वक किसी मवेशी या अन्य पशु को छोड़ा या बांधा जाता है तो संबंधित व्यक्ति से एक हजार रुपये जुर्माना वसूला जाएगा। और नगरीय विकास एवं आवास विभाग द्वारा प्रस्तावित जुर्माना राशि पाँच हजार रुपये थी, किंतु मंत्रियों के सुझाव पर इसे एक हजार रुपये कर दिया गया है। और याद रहे, प्रदेश के नगरीय क्षेत्रों में सार्वजनिक स्थानों पर जानवरों को खुला छोड़ने की बढ़ती समस्या को लेकर मध्य प्रदेश हाईकोर्ट ने अनेक याचिकाएँ भी हाईकोर्ट में अनेक याचिकाएँ भी दाखिल की गई हैं और जिन पर सुनवाई करते हुए न्यायालय ने राज्य सरकार को विचरण करने वाले बेसहारा पशुओं के संबंध में नियमित कार्रवाई तथा जुर्माने की राशि निर्धारित करने के निर्देश दिए थे। तो ये भी आप लोगों को देखने को मिलेगा। आगे आप देखेंगे इसमें 28 अप्रैल 2022 की घटना है। मध्य प्रदेश में ऑटो इंडस्ट्री को बढ़ावा देने के लिए इंदौर में तीन दिवसीय auto expo Madhya Pradesh auto show 2022 का शुभारंभ किया गया है। यह ऑटो शो 30 अप्रैल तक super corridor Netex auto testing track Pithampur में होगा। और मध्य प्रदेश को ऑटो मोबाइल हब बनाने के लिए राज्य शासन द्वारा Madhya Pradesh industrial development corporation के माध्यम से इंदौर में इस तीन दिवसीय ऑटो शो का आयोजन किया गया जा रहा है। शो का मुख्य उद्देश्य उद्देश्य ऑटो सेक्टर प्रदेश को ऑटो सेक्टर को बढ़ावा देना है और जिसमें प्रदेश में निवेश और रोजगार के अवसर बढ़ सकें।
और ऑटो शो में देश व विदेश की लगभग 100 बहुप्रतिष्ठित ऑटोमोबाइल मैन्युफैक्चरिंग एवं ऑटो मोबाइल कंपोनेंट मैन्युफैक्चरिंग कंपनियां शामिल हो रही हैं और इन सभी कंपनियों द्वारा अपने उत्पादों को प्रदर्शित किया जाएगा। और इसमें सभी प्रकार के वाहन जैसे ई व्हीकल, ईंधन चलित passenger car, commercial vehicle, agricultural vehicle, earth moving और कंस्ट्रक्शन व्हीकल प्रदर्शित किए जाएंगे। और इंदौर को स्वच्छता में नंबर वन बनाने वाले विशेष उपकरण जिनका उपयोग नगर निगम इंदौर द्वारा किया जाता है का प्रदर्शन भी ऑटो शो में किया जाएगा। और लगभग 10 ऑटो कंपनियों द्वारा ऑटो एक्सपो में अपना उत्पादों को लॉन्च भी किया जाएगा। और मध्य प्रदेश में स्टार्टअप को प्रोत्साहित करने के लिए ऑटो शो में पृथक से स्टार्टअप जोन बनाया गया है और जिसमें ऑटो सेक्टर से संबंधित विभिन्न स्टार्टअप्स को बिना किसी शुल्क के स्थान पर उपलब्ध कराया गया है। और प्रदेश में आप देखें निवेश को प्रोत्साहित प्रोत्साहित करने के लिए ऑटो शो में विभिन्न बैठकें जैसे buyer seller meet, business to government meet, business to business meet सहित विभिन्न सेक्टर पर सेशंस होंगे और साथ ही प्रदेश की नीतियों से अतिथियों को अवगत भी कराया जाएगा। ऑटो शो 2022 के माध्यम से पीथमपुर में पीथमपुर में विकसित एशिया के सबसे बड़े ऑटो टेस्टिंग ट्रैक नेटेक्स के बारे में विभिन्न ऑटो कंपनियों की जा, को जानकारी दी जाएगी। साथ ही नेट्रैक्स में उपलब्ध सुविधाओं से किसी प्रकार किस प्रकार उनके व्यवसाय में टेस्टिंग सुविधाओं का लाभ लिया जा सकता है इसके बारे में भी अवगत कराया जाएगा। नेट्रेक्स ऑटो टेस्टिंग ट्रैक पीथमपुर पर सुपर कार एवं super bike rally truck race विभिन्न टेस्टिंग ट्रैक का demo go fast go kart go kart जैसी मनोरंजन आयो मनोरंजक भी आयोजन भी किए जाएंगे इसमें। अगली खबर आप देखेंगे 27 अप्रैल 2022 की है। मध्य प्रदेश वन विभाग ने प्रदेश के 45 लाख तेंदूपत्ता संग्राहकों के लिए वर्ष 2022 संग्रहण काल के लिए तेंदूपत्ता संग्रहण दर तीन हजार रुपये प्रति मानक बोरा निर्धारित करने के आदेश जारी किए हैं। और याद रहे बीस बाईस अप्रैल 2022 को वन समितियों के सम्मेलन में केंद्रीय गृह मंत्री हमारे अमित शाह ने की उपस्थिति में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने तेंदूपत्ता संग्रहण दर बढ़ाए जाने की घोषणा की थी। और वर्ष 2021 तक संग्रहण दर पच्चीस सौ रुपये प्रति मानक बोरा थी और इस वर्ष सोलह दशमलव उनतीस लाख मानक बोरा का लक्ष्य रखा गया है। और मध्य प्रदेश राज्य लघु वनोपज के संघ प्रबंधक प्रबंध संचालक पुष्कर सिंह ने बताया कि तेंदूपत्ता संग्रहण का कार्य राज्य लघु वनोपज संघ द्वारा किया जाता है। और प्रदेश में 60 जिला वनोपज सहकारी यूनियनों और आप देखेंगे दस सौ छियासठ प्राथमिक वनोपज सहकारी समितियों के माध्यम से यह संग्रहण किया जाता है। वर्तमान में प्रदेश में 45 लाख तेंदूपत्ता संग्राहक है और इनमें से 50 फीसदी से ज्यादा 23 लाख संग्राहक जनजाति वर्ग के। इसी तरह आप देखिए 40 फीसदी महिला संग्राहक है, यानी कि तेंदूपत्ता इकट्ठे करते हैं। और इस बार तेंदूपत्ता संग्रहण की दर में बढ़ोतरी से संग्रहण कार्य में संलग्न संग्राहकों को 500 करोड़ रुपए का संग्रहण पारिश्रमिक मिलेगा। यह पिछले वर्ष की तुलना में इक्यासी करोड़ रुपए का अतिरिक्त पारिश्रमिक होगा, जो ग्रीष्म ऋतु में रोजगार के अतिरिक्त साधन उपलब्ध कराने में सहायक होगा।
और प्रबंध संचालक पुष्कर सिंह ने बताया कि तेंदुपत्ता संग्राहकों को लाभांश की राशि भी वितरित की जाती है और इस वर्ष से शुद्ध लाभांश लाभांश को सत्तर प्रतिशत से बढ़ाकर पचहत्तर प्रतिशत सीधे तेंदुपत्ता संग्राहकों को वितरित किए जाने का निर्णय पूर्व में लिया जा चुका है। क्या किया जा चुका है? लिया जा चुका है। आप देखें उनतीस अप्रैल 2022 को मध्य प्रदेश के ऊर्जा क्षेत्र को आधुनिक तकनीक से सुसज्जित कर उन्नत बनाने के लिए ऊर्जा विभाग ने K F W development bank Germany के साथ ऋण एवं अनुदान के लिए अनुबंध हस्ताक्षरित किए हैं। और प्रदेश को तीन विद्युत वितरण कंपनियों, पूर्व क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी, मध्य क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी और पश्चिम क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी में प्रस्तावित विभिन्न विकास कार्यों के लिए चौदह सौ करोड़ रुपए के वित्त पोषण के लिए पृथक ऋण अनुबंध, पृथक अनुदान अनुबंध और प्रोजेक्ट अनुबंध हस्ताक्षरित किए गए हैं। और ऊर्जा मंत्री प्रद्युमन सिंह तोमर ने बताया कि इस बेहद योजना में 1120 करोड़ रुपए का ऋण के एफ डब्ल्यू डेवलपमेंट बैंक देगा और शासन शीर्ष 280 करोड़ रुपए की राशि ऊर्जा विभाग को उपलब्ध कराएगा। और विद्युत सुधार के लिए इन प्रयासों से मध्य प्रदेश की तीनों विद्युत वितरण कंपनियों के कार्य क्षेत्र में स्मार्ट मीटरिंग, फीडर सेपरेशन जैसे कार्य किए जा सकेंगे। और याद रहे, भारत सरकार के वित्त मंत्रालय ने 23 दिसंबर 2021 को K F W development bank Germany के साथ ऋण अनुबंध एवं अनुदान अनुबंध हस्ताक्षरित किए किया था। और मध्य प्रदेश शासन इसी अनुबंध के आधार पर प्रदेश के विद्युत क्षेत्र को सुदृढ़ बनाने के लिए प्रयासरत भी है। तो ये भी आप लोगों को देखने को मिलेगा। ये तीस अप्रैल की घटना है, अगली खबर है। तीस अप्रैल 2022 को फ्रांस में प्रदेश के पर्यटन और सांस्कृतिक गतिविधियों के प्रसार और प्रसार कलात्मक आदान प्रदान को बढ़ावा देने के लिए मध्य प्रदेश पर्यटन संस्कृति फ्रेंच इंस्टीट्यूट एवं अलायंस फ्रांसी के मध्य एमओयू पर हस्ताक्षरित किया गया है। क्या किया गया है? हस्ताक्षर किए गए। Consul general of France Jean Marc Serre Charlet की उपस्थिति में मध्य प्रदेश पर्यटन विकास निगम के प्रबंध संचालक एस विश्वनाथन, भारत में फ्रांस दूतावास, भारत में फ्रेंच इंस्टीट्यूट के निदेशक एमनुअल लेब्रेन डेमियंस और अलायंस फ्रांसी भोपाल की प्रेसिडेंट डॉक्टर वार्था रथीनम ने एमओ पर हस्ताक्षर किए हैं। और इसमें एमओयू के तहत मध्य प्रदेश और फ्रांस के बीच फ्रांस के बीच पर्यटन और सांस्कृतिक गतिविधियों को साझा किया जाएगा और साथ ही फ्रांस के पर्यटकों को मध्य प्रदेश के पर्यटक पर्यटन स्थलों और आयोजनों के संबंध में जानकारी देकर आमंत्रित की जाए किया जाएगा। एमओयू में शामिल गतिविधियों में सांस्कृतिक और कलात्मक आदान प्रदान, संगोष्ठियां, सम्मेलनों का आयोजन, त्योहारों, कार्यक्रमों, वाद विवाद, प्रदर्शनियां, कार्यशालाएं, प्रशिक्षण, त्योहारों का विकास और संयुक्त कार्यक्रम, संगीत कार्यक्रम और फिल्मों की स्क्रीनिंग आदि। फ्रांस के प्रतिनिधि दल को संचालक विश्वनाथन ने विदेश के पर्यटन स्थलों, पर्यटन संबंधी गतिविधियों और निगम द्वारा दी जाने वाली पर्यटक सेवाओं और सुविधाओं और प्रदेश के संस्कृति विभाग द्वारा प्रतिवर्ष आयोजित होने वाले विभिन्न सांस्कृतिक आयोजन जैसे खजुराहो डांस फेस्टिवल, तानसेन समारोह, ग्वालियर सहित अन्य आयोजनों की जानकारी भी दी जाएगी। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा।
और इस तरह से आप देखें कि, कि अप्रैल 2022 की जो भी घटनाएं घटी मध्य प्रदेश से संबंधित, उनके बारे में एक ओवरव्यू हम लोगों ने ले लिया है। महत्वपूर्ण पॉइंट जो आपकी परीक्षा के लिए वो भी देख लिए हैं। आप लोग पढ़ते रहिए, एंजॉय करते रहिए। आपका कोई सवाल हो, मेरे लिए सुझाव हो तो आप लोग जरूर बता सकते हैं। अगली क्लास में हम लोग क्या करेंगे, मई 2022 में जो भी घटनाएं मध्य प्रदेश में घटी हैं उन्हें भी एक एक करके हम लोग देख लेंगे। ठीक है, आपका कोई सुझाव हो, मेरे लिए सवाल हो तो जरूर आप लोग भेजिए, भेजा करिएगा।